नार्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन या नाटो का गठन 75 वर्ष पहले किया गया था। इसका लक्ष्य था युद्ध होने से रोकना।
75 years of European history without a war, that's the ultimate expression of a successful alliance.
75 साल का यूरोप का इतिहास, वो भी बिना युद्ध के, ये एक सफल समझौते का ही नतीजा है।
लेकिन 24 फरवरी 2022 को यूक्रेन पर रूस के हमले के बाद ये स्थिति बदल गई। यूरोप में एक बार फिर युद्ध की वापसी हो चुकी थी। हालांकि यूक्रेन नाटो का सदस्य नहीं है, लेकिन रूसी हमले ने यह सवाल खड़ा कर दिया कि क्या पश्चिमी सैन्य गठबंधन अपनी रक्षा कर सकता है? नाटो कितना मजबूत है? खासकर यूरोपीय सदस्यों में तो कुछ कमजोरियां साफ दिखती हैं।
यूरोप की 90% सुरक्षा अमेरिका के भरोसे है।
27 सेनाएं मिलकर भी मध्यम आकार के एक मिशन को नहीं संभाल सकती।
इस डॉक्यूमेंट्री में हम उन लोगों से बात करेंगे जो नाटो को अच्छी तरह से जानते हैं।
We cannot guarantee that we could protect Munich, Frankfurt, Berlin.
हम म्यूनिख, Frankfurt, Berlin की सुरक्षा की गारंटी नहीं दे सकते, हमारे बस में नहीं है।
दूसरे विश्व युद्ध के परिणामों के बाद स्थापित नाटो ने समय के साथ अकल्पनीय उपलब्धि हासिल की है। इसने पुराने दुश्मनों को सहयोगी बना लिया है।
मुझे ये बड़ा ही रोमांचक लगता है। दूसरे विश्व युद्ध में अमेरिका और इंग्लैंड के खिलाफ लड़ने वाले जर्मन अधिकारी भी नाटो के कमांड ढांचे का हिस्सा थे।
अपने गठन के 75 साल बाद नाटो का महत्व अब शीत युद्ध के वक्त से भी ज्यादा बढ़ गया है। दुनिया भर में सैन्य शक्ति बढ़ाने पर जोर दिया जा रहा है।
और सिर्फ रूस ही नहीं बल्कि चीन और मध्य एशिया में भी यही हो रहा है। मुझे लगता है कि सऊदी अरब 2010 से अब तक अपनी थल सेना की क्षमता को 3 गुना बढ़ा चुका है।
और नाटो का क्या?
We took a holiday from reality, and now we're dealing with the consequences of that.
हमने वास्तविकता को नजरअंदाज किया और अब उसके नतीजे भुगत रहे हैं।
ये बेल्जियम का मोन्स है। 1 लाख की आबादी वाला ये शहर बेल्जियम की राजधानी ब्रसेल्स से 70 किलोमीटर दूर है।
यहां है दुनिया की सबसे ज्यादा सुरक्षित इमारतों में से एक, नाटो का सैन्य मुख्यालय यानी supreme headquarters allied powers Europe, जिसे शॉर्ट में शेप भी कहा जाता है। सदस्य देशों की सीमाओं पर हो रही हलचल से लेकर किसी संदिग्ध गतिविधि तक यही सुरक्षा से जुड़ी सूचनाओं का केंद्र है। एडमिरल रॉब बाउर नाटो के मिलिट्री कमेटी के प्रमुख हैं। वो राजनीति, दुनिया और सेना के बीच एक कड़ी की तरह हैं।
The alliance is there now for 75 years, and we went from 12 to now almost 32 members.
गठबंधन के 75 वर्ष हो चुके हैं और हमारी संख्या अब 12 सदस्यों से बढ़कर लगभग 32 हो चुकी है। तो मैं ये कहूंगा कि यह अपने आप में इस गठबंधन के महत्व को दर्शाता है, वरना इतने सारे देश गठबंधन के सदस्य नहीं होते।
So that in itself, I would say, is the proof that this alliance adds value. Otherwise, so many nations would not have joined.
दूसरे विश्व युद्ध के बाद इसकी स्थापना के समय 12 देश नाटो के सदस्य थे। शीत युद्ध के समय इसका उद्देश्य कम्युनिज्म, सोवियत संघ और ईस्टर्न ब्लॉक के बढ़ते प्रभावों को रोकना था। बाद में ईस्टर्न ब्लॉक के देशों सहित 20 और देशों ने नाटो की सदस्यता ली। आज इस गठबंधन का विस्तार उत्तर में आर्कटिक सागर से लेकर दक्षिण पूर्व में सीरिया से लगने वाली तुर्की की सीमा तक है। साथ ही रूस की सीमा से लगे बाल्टिक देशों से लेकर अटलांटिक पार अमेरिका और कनाडा तक इसका विस्तार है। ये करोड़ों लोगों की सुरक्षा करने वाला विश्व का सबसे बड़ा सैन्य गठबंधन है। हालांकि अभी तक नाटो की अपनी कोई सेना नहीं है।
The way it is constructed is that NATO is basically three things.
ये कुछ इस तरह से बनाया गया है कि नाटो के मूल रूप से 3 अंग हैं।
It is command and control, it is standardization, and it is exercises.
ये कमांड और control है, ये मानक पैमाना है और सैन्य अभ्यास।
And the troops come from the nations, the sovereign states, all 31, soon to be 32.
इसकी सैन्य टुकड़ियां आती हैं 31 संप्रभु सदस्य देशों से, जो जल्द ही 32 होने वाले हैं।
And so once nations give their troops to NATO for an exercise, for an operation, or for collective defense, once that has been done, then the Supreme Allied Commander Europe, General Cavoli, is in command of those forces, and he can use them within the mission that he's been given.
जब सदस्य देश सैन्य अभ्यासों, अभियानों या संयुक्त रक्षा के लिए नाटो को अपनी सेना दे देते हैं, तो उसके बाद supreme allied commander Europe general Cavoli उन बलों के प्रमुख हो जाते हैं। फिर उन्हें जो mission दिया जाता है वो इन सेनाओं को वहां भेज सकते हैं।
सैन्य संघर्ष के भयानक त्रासद परिणामों के बाद ही नाटो की स्थापना की गई थी।
मुझे लगता है कि ये समझना जरूरी है कि दूसरे विश्व युद्ध के नतीजों को देखकर ही नाटो को खड़ा किया गया था। यानी इस फैसले में जो भी लोग शामिल थे उन पर युद्ध और तबाही का साया मंडरा रहा था। नाटो के शुरुआती इतिहास में शामिल ज्यादातर लोगों, जिनमें लगभग सभी पुरुष हैं, उन्होंने पहला या दूसरा विश्व युद्ध लड़ा था या उनकी इसमें एक भूमिका थी। नाटो की स्थापना का एक मुख्य उद्देश्य युद्ध होने से रोकना था। उस वक्त ज्यादातर लोगों का मानना था कि नाटो का गठन करके वो यूरोप में युद्ध की वापसी रोक रहे हैं।
जब ये गठबंधन बना तब इसका कोई सैन्य ढांचा या कमांड सेंटर नहीं था। पहली और सबसे जरूरी बात कि नाटो एक वादा था।
मुझे लगता है कि ये समझना जरूरी है कि 1949 में समझौते पर हस्ताक्षर के वक्त ये सिर्फ एक सांकेतिक समझौता था। ये एक तरह से राजनीतिक प्रतीक था कि 12 देश एक दूसरे की रक्षा करेंगे और साथ काम करेंगे।
4 अप्रैल 1949 को 12 देशों की सरकारों के प्रमुखों, वरिष्ठ कूटनीतिज्ञों और विदेश मंत्रियों ने वॉशिंगटन में नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी पर हस्ताक्षर किए। उस समझौते में सिर्फ 14 आर्टिकल थे।
हमारे लिए अगर आज कुछ सुनिश्चित है, अगर भविष्य में कुछ अनिवार्य है, तो वो है दुनिया भर के लोगों में हमारी स्वतंत्रता और शांति की इच्छा।
कुछ ही महीनों बाद अगस्त 1949 में सोवियत संघ ने अपने पहले परमाणु बम का परीक्षण किया था। परमाणु हथियारों पर अमेरिका का एकाधिकार खत्म हो चुका था और हथियारों की होड़ शुरू हो चुकी थी। सोवियत संघ पश्चिम का सबसे बड़ा दुश्मन बन गया। सब जानते हैं कि किसी भी तरह के उकसावे से अगर परमाणु हथियारों का इस्तेमाल हुआ तो दुनिया खत्म हो जाएगी। लेकिन उस वक्त नाटो के संस्थापकों को सिर्फ सोवियत संघ के सीधे हमले से ही डर नहीं था। इसे ही कनाडा के इतिहासकार टिमथी एंड्रूज सेल लोकतंत्र की कमजोरी कहते हैं।
1940 के दशक के अंत में चिंता का मुख्य विषय ये था कि दूसरे विश्व युद्ध के विनाशकारी और दर्दनाक नतीजे झेलने के बाद यूरोप के लोग अपने देश और राष्ट्रीय हितों के लिए भविष्य में कोई भी युद्ध नहीं लड़ना चाहते थे।
Or for their national interests in the future.
चिंता तो इस बात की थी कि अगर सोवियत संघ किसी तरह अपनी सेना को संगठित व मजबूत कर यूरोप के किसी हिस्से पर चढ़ाई कर दे तो शायद वहां की जनता अपने नेताओं से Soviet संघ की सभी मांगें मान लेने के लिए कहेगी।
The worry was that if the Soviet Union were to mobilize its forces or stage exercises or somehow flex its military muscle, then perhaps citizens in European countries would ask their leaders to give in to whatever the Soviet demands were.
दूसरे विश्व युद्ध में लाखों लोगों की मौत जैसा खतरा अब भी मंडरा रहा था और इतिहासकार कहते हैं कि लोकतांत्रिक देशों को हर हाल में शांति बनाए रखने के लिए ब्लैकमेलिंग झेलनी पड़ती है, समझौता करना पड़ता है और दबाव के आगे झुकना पड़ता है।
By being a part of NATO and by being a part of the alliance, the leaders felt that they could go to their people and say, we're part of something bigger.
नाटो जैसे गठबंधन का सदस्य होने के बाद उन देशों के नेताओं को लगा कि वो अब अपने लोगों से कह सकते हैं कि अब वो एक बड़े धड़े का हिस्सा हैं।
And in the aftermath of the war, when leaders did not think that their people would ever be willing to fight again, it was very important to show this group strength.
और युद्ध के नतीजों के बाद जब नेताओं को लगा कि उनके लोग अब लड़ना नहीं चाहते तो सामूहिक शक्ति का गठन जरूरी हो गया था।
आज नाटो की स्थापना के 75 वर्षों के बाद एक बार फिर यूरोप में युद्ध लड़ा जा रहा है। विश्व के सबसे बड़े सैन्य गठबंधन को खुद से पूछना पड़ रहा है कि बुरी से बुरी स्थिति में वो खुद को कैसे बचाएगा।
सभी देशों को अपनी सुरक्षा सुनिश्चित करनी होगी।
All nations have to make sure they can defend themselves.
यह आर्टिकल 3 में है और हमने काफी सालों तक उसे नजरअंदाज ही किया है।
That's Article 3. We have basically neglected that for many years.
उदाहरण के लिए ब्रिटेन ने अपनी थल सेना काफी कम कर ली है। जर्मनी के पास थल सेना है, लेकिन उसकी तुलना दूसरी सेनाओं से नहीं की जा सकती। फ्रांस के पास परमाणु हथियार हैं, लेकिन वो रूस के परमाणु जखीरों के सामने कुछ भी नहीं है।
शीत युद्ध के बाद सामूहिक सुरक्षा पर जोर कम होता चला गया। नाटो का ध्यान अफगानिस्तान और लीबिया में अभियानों और तथाकथित आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई पर चला गया।
हमें विदेशी मिशन पर सेनाओं की छोटी छोटी टुकड़ियों की जरूरत पड़ती थी। ये टुकड़ियां बेहद खास मिशन पर विदेशों में भेजी जाती थीं।
In the crisis response operations, time is on our side.
संकट के समय जवाबी ऑपरेशन में हमारे पास समय होता है।
We decide, are we going to Afghanistan, and when, and with how many forces, and for how long.
हम तय करते हैं कि क्या हम अफगानिस्तान जा रहे हैं, अगर हाँ तो कब, कितनी सेना के साथ और कितने समय के लिए।
But in collective defense, an adversary might attack you, and then you are ready or you're not.
लेकिन सामूहिक रक्षा के मामले में दुश्मन का हमला भी हो सकता है। फिर यही है कि या तो आप तैयार हैं या नहीं।
गठबंधन की कमजोरियां अब दिखने लगी है। अब सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि नाटो अब 32 देशों का समूह हो गया है। इसका मतलब 32 संप्रभु राष्ट्र, 32 फौजें और बहुत बड़ी नौकरशाही। युद्ध के समय सैन्य टुकड़ियों की जल्द तैनाती कर पाना निर्णायक हो सकता है, लेकिन यूरोपीय संघ और शेनगेन क्षेत्र में आवाजाही की आजादी होने के बावजूद यूरोप में ये बड़ी चुनौती है। साल 2014 से 2017 तक बेन होजेज यूरोप में अमेरिकी सेना के कमांडिंग जनरल थे।
I said, you know, you could take a truckload of apples from Poland to Portugal and never be stopped.
मैंने कहा, आप जानते हैं कि आप सेब से भरा एक ट्रक पोलैंड से पुर्तगाल तक ले जा सकते हैं, आपको रोका नहीं जाएगा, आप पूरा सफर तय कर सकते हैं।
You could drive all the way through. I can't do that with military.
लेकिन मैं मिलिट्री के साथ वैसा नहीं कर सकता।
And I had troops that were up in the Baltic countries and in Poland, small numbers.
मेरे पास Baltic देशों और Poland में तैनात सेना की छोटी टुकड़ी थी।
And I noticed that my helicopter unit was maintenance readiness level was going down.
मैंने देखा कि मेरी helicopter unit की रखरखाव से जुड़ी तैयारियों का स्तर नीचे जा रहा था और मैंने आंसबाख के अपने Aviation brigade commander से पूछा कि उनकी मरम्मत क्यों नहीं की जा रही है, उसमें इतना समय क्यों लग रहा है?
And I asked my aviation brigade commander from Ansbach, I said, why are they not repaired?
और उन्होंने कहा कि sir, हम Maintenance के लिए जरूरी पुर्जे आंसबाख से लिए लवार्दे नहीं ले जा सकते, इसमें हफ्तों लगते हैं।
What's taking so long? And he said, sir, we cannot get the maintenance parts from Ansbach to Leeuwarden.
मैंने कहा, क्या? मुझे तो पता ही नहीं था।
It takes weeks. I said, what?
मुझे तो लगा कि आंसबाख से लिए लवार्दे जाना उतना ही आसान होगा जैसा कि अमेरिका में interstate 95 से Florida और वर्जीनिया के बीच का सफर।
I was naive. I just assumed driving from Ansbach to Leeuwarden would be like being on Interstate 95 in the U.S.
मेरे कहने का मतलब है कि ये सभी नाटो देश हैं, European union के देश हैं, फिर दिक्कत क्या है?
from Florida to Virginia. I mean, it's all NATO countries, all EU countries.
और तब मुझे ये समझ में आया कि परेशानी सैन्य सामग्री को सीमा पार ले जाने में है और आपको उसके लिए मंजूरी चाहिए।
What's the problem? And that's when I realized that there was a problem moving military equipment across borders through the different nations. You had to have permission.
नाटो को इस समस्या की जानकारी है। 2021 से दक्षिणी जर्मन शहर उल्म स्थित joint support and enabling command या JSEC अस्तित्व में है। JSEC का मुख्य उद्देश्य सेना की तैनाती में आने वाली ब्यूरोक्रेटिक बाधाओं को दूर करना है। इसके commander lieutenant general Alexander Zollfrank हैं।
Wir haben eine föderale Struktur.
हमारा एक संघीय ढांचा है।
Das heißt, man muss Bundesländer mit unterschiedlichen Regierungen ins Das sind da Formulare, die aktuell noch, auch hieran arbeiten wir, unterschiedlich sind von Nation zu Nation, sind da auszufüllen und zwar sehr, sehr dezidiert.
इसका मतलब है कि आपको अलग अलग सरकारों के साथ मिलकर काम करना है। कुछ फॉर्म होते हैं जिन्हें खास तरीके से भरा जाता है, वो भी हर देश में अलग अलग तरीकों से। हम उस पर काम कर रहे हैं। फिर आपको कस्टम नियमों, बीमारियों की रोकथाम के लिए दवाओं जैसी चीजों का ध्यान रखना होता है।
Dann müssen Sie bedenken, dass beispielsweise Zollbestimmungen zu berücksichtigen sind. Dann gibt es die Tierseuchenprophylaxe.
Germany में टैंकों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए उन्हें तुरंत ट्रेन में चढ़ाना पड़ता है या उन्हें बड़े ट्रक पर लादना पड़ता है।
To move tanks across Germany, you have to put them on a train quickly or put them on the back of one of these large trucks.
हमारे पास टैंकों को ढोने वाले ऐसे ट्रक कम हैं, इसलिए आपको Deutsche बान की जरूरत पड़ती है।
We don't have enough of these trucks to carry tanks, so you need Deutsche Bahn.
लेकिन शांति के समय डॉयचे बान काम नहीं आती, उन्हें इसे बंद नहीं करना चाहिए और tank ढोने चाहिए।
But in peacetime, Deutsche Bahn is not just going to stop. They shouldn't stop doing and tanks.
तो इन सब प्रक्रियाओं से होकर गुजरना ही थका देने वाला काम है।
So having to work through these processes, this is very tedious.
ये इतना मजेदार नहीं है।
It's not sexy.
ये दक्षिणी पूर्वी जर्मनी में बवेरिया का ओबरफाल्स बैरक है। नाटो के आदेश पर यहाँ के सैनिक कल लिथुआनिया जा रहे हैं।
तो जवानों, बस एक और लोडिंग और हम लिथुआनिया के लिए रवाना हो जाएंगे। क्या हमें अपनी तैनाती को लेकर कोई शक है?
टैंकों को ट्रेन से लिथुआनिया ले जाया जाएगा। रेलवे स्टेशन तक की यात्रा में भी छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना होता है। रास्ता फ्रीवे से होकर जाता है। बैरक से स्टेशन तक के लिए एक खास वक्त तय किया गया है। भीड़ होने के पहले ही सब काम पूरा करना होता है। हाल के दशकों में शांति काल के दौरान पूरे यूरोप में कई पुलों का निर्माण किया गया है, लेकिन उस वक्त इस बात का बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखा गया कि वो पुल भारी मिलिट्री वाहनों का भार उठा सकेंगे या नहीं। टैंकों को एक एक करके ही ये नदी पार करनी पड़ती है।
हमारी उम्र के सभी लोगों को याद है, पश्चिमी जर्मनी में अब भी आप पीला निशान देख सकते हैं जिस पर लिखा है कि इस पुल से कितने भारी वाहन गुजर सकते हैं।
Every German our age remembers and can still see in Western Germany the yellow sign that has the weight that this bridge will hold everywhere in West Germany you have the sign.
मेरा मतलब है कि आपको पश्चिमी Germany में ये निशान हर जगह दिखेंगे।
You don't have that as you go further to the east.
आपको पूर्व की तरफ जाने पर ऐसा नहीं दिखता।
Lithuania के पूर्वी छोर पर भेजी जाने वाली नाटो यूनिट अपना सामान खुद ले जाती हैं। इस तरह प्रक्रियाओं और गतिविधियों को सुचारू रूप से चलाया जा सकता है।
Ich kenne ja meinen Panzer.
मुझे अपनी गाड़ी के बारे में पता है।
Ich weiß ja, was für Macken hat oder nicht für Macken hat.
मुझे पता है कि इसमें क्या खराबी है और क्या नहीं, और हमारे maintenance partner जब चाहे स्पेयर पार्ट भेज सकते हैं।
Und die Hilfspartner auch jederzeit unsere Panzer vielleicht noch Ersatzteile nachzuschieben.
पिछले रोटेशन वाले टैंक हमारे दूसरे साथियों के हैं।
Und die Panzer von der vorherigen Rotation gehören ja den anderen Kameraden.
ये आपकी अपनी कार जैसा है जिसे सिर्फ आप ही ड्राइव करते हैं, किसी और के साथ उसे यूं ही बदल नहीं सकते।
Das ist wie privaten Fahrzeug. Mein Auto nimmt ja auch mit und tauscht das dann nicht einfach aus.
JSEC का उद्देश्य यूरोप के सीमा रहित शेनगेन इलाके में एक साझा सैन्य क्षेत्र तैयार करना है। नाटो चाहता है कि भविष्य में उसके पास 10 दिनों के भीतर 1 लाख सैनिकों की तैनाती की क्षमता हो। फिलहाल इसके आधे से भी कम की तैनाती में उसे 15 दिन लग जाते हैं। और यहाँ बात सिर्फ सैनिकों की नहीं है।
हम इसे हाल ही में यूक्रेन युद्ध में देख चुके हैं। एक जमीनी लड़ाई में काफी संसाधनों की खपत होती है। यूक्रेन समर्थकों को पर्याप्त मात्रा में गोला बारूद मुहैया करवाने में दिक्कत आ रही है। उनके भंडार खाली हो चुके हैं और वो सब कुछ इस्तेमाल कर चुके हैं।
Es gibt Berechnungen, wonach aktuell im Russland-Ukraine-Krieg 50.000 Schuss Artilleriemunition pro Tag
एक आकलन के मुताबिक रूस यूक्रेन युद्ध में हर दिन तोपों के औसतन 50,000 राउंड फायर किए जा रहे हैं। इस सारी युद्ध सामग्री का उत्पादन करना होगा, सब तुरंत उपलब्ध होना चाहिए।
und dass das vorhanden sein. Hier muss auch deutsche Munition in niederländische
इसलिए जर्मन गोला बारूद Dutch barrel में भी फिट होना चाहिए।
die müssen irgendwo in Depots in Europa in einer sinnvollen Art und Weise verteilt sein, dass wir sie hoffentlich nie brauchen.
ये सही तरीके से यूरोप के हथियार गोदामों में पहुंचने चाहिए। उम्मीद करते हैं कि हमें इसकी ज़रूरत ही ना पड़े, लेकिन ये भरोसेमंद प्रतिरोध का हिस्सा है।
Aber das ist ja Der glaubwürdigen Abschreckung.
सीधे हमले के वक्त पर्याप्त गोला बारूद की आपूर्ति के लिए भी JSEC जिम्मेदार है। जनरल जोल फ्रांक और उनकी अंतर्राष्ट्रीय टीम ऐसी घटनाओं की तैयारी के लिए सिमुलेशन का सहारा लेती है। वहां पर सैनिकों के पास कितने हथियार हैं, किस चीज की कमी है, कितने ईंधन की जरूरत है, यातायात के लिए कौन सी सड़कों और पुलों का उपयोग किया जा सकता है और टीम में कहां पर सुधार की जरूरत है, हथियारों को रखने के लिए सबसे रणनीतिक जगह कौन सी है। यहाँ JSEC मुख्यालय में संभावित घटनाओं से निपटने की तैयारी की जाती है और सबसे जरूरी, यहाँ पर जो भी योजना बनाई जाए उसे तुरंत लागू करना संभव होना चाहिए।
Abschreckung wirkt nur, wenn unsere Pläne und unsere Vorbereitungen glaubwürdig sind.
प्रतिरोध तभी काम करता है जब हमारी योजनाएं और तैयारियां चाक चौबंद हों।
Also das heißt, dass das alles auch erfolgreich ist im Verteidigungssinn.
दूसरे शब्दों में वो कारगर होना चाहिए। जब हमें आत्मरक्षा की जरूरत हो तभी स्पष्ट संदेश भेजा जा सकता है, जो फिलहाल रूस के लिए है कि खतरा मोल मत लो।
Und nur dann kann ich das, was wir eigentlich alle verhindern wollen, nämlich einen Krieg verhindern, indem ich glaubwürdig abschrecke.
हमारे उद्देश्य की पूर्ति जैसे युद्ध रोकने के लिए हमें शांति काल में बड़ी सैन्य टुकड़ियों की फिर से तैनाती के प्रबंधन में सक्षम होना होगा, ताकि पहली गोली दागे जाने से पहले ही हम दुश्मनों को बता सकें कि वो हार जाएंगे।
Und das bedeutet, dass ich zum Beispiel diese Verlegung von großen Truppenkörpern eben noch perfekter, also bevor der erste Schuss gefallen ist, ich deutlich mache, Achtung, ihr seid nicht erfolgreich.
Lithuania के रास्ते में बवेरिया से चले सैनिकों के लिए पहले तो सब योजना के मुताबिक ही होता है। लोडिंग पूरी हो चुकी है, लेकिन तभी अचानक सफर रुक जाता है। रेल हड़ताल की वजह से ट्रेन कुछ ही दूरी तय कर पाई है। 3 दिन बाद भी वो बवेरिया में ही हैं। ये ब्रसेल्स स्थित नाटो का मुख्यालय है, गठबंधन का राजनीतिक केंद्र। नाटो के किसी सदस्य देश पर हमले के वक्त अनुच्छेद 5 को लागू करने से जुड़ा फैसला यहीं लिया जाता है।
In the NATO process, Article 5, of course, is the article of the Washington Treaty that is most well known.
नाटो की प्रक्रियाओं में Washington संधि की then आर्टिकल 5 सबसे मशहूर है। किसी एक पर सशस्त्र हमले का मतलब सभी पर सशस्त्र हमला माना जाता है।
An armed attack on one considered an armed attack on all. Everybody knows about Article 5.
आर्टिकल 5 के बारे में सभी जानते हैं, लेकिन ये किसी laser beam जैसा नहीं है कि किसी स्टोर में आपके जाते ही सभी दरवाजे अपने आप खुल जाते हैं।
But that's not a laser beam like if you go to a store and the door automatically opens up.
आर्टिकल 5 को लेकर ऐसा कोई ऑटोमेटिक प्रावधान नहीं है।
There is no automatic trigger for Article 5.
सभी नाटो सदस्य देशों के बीच आधिकारिक रूप से विचार विमर्श और सहमति के बाद ही आर्टिकल 5 लागू किया जाता है।
नाटो की तैनाती का फैसला सभी सदस्यों की सहमति के बाद ही होता है। जर्मनी और अमेरिका जैसे देशों में सैन्य कार्रवाइयों के लिए संसद की भी मंजूरी लेनी होती है।
You remember last year there was a missile that landed inside Poland and killed two folks.
आपको याद है कि पिछले साल Poland में एक मिसाइल गिरी थी और 2 लोग मारे गए थे। अगर ये प्रक्रिया ऑटोमेटिक होती तो कोई कह सकता था कि अरे रूसी मिसाइल पोलैंड में गिरी है, यानी आर्टिकल 5।
And if this was an automatic thing, somebody could have said, missile hits place, Russian missile hits inside Poland, Article 5.
बिल्कुल, इसमें शामिल लोग इतने समझदार तो जरूर हैं जो ये तो कह ही सकते हैं कि एक मिनट रुकिए, चलिए जांच कर लें कि आखिर हुआ क्या है।
Of course, the people involved in the process involved are mature enough to say, wait a minute, let's check and see what happened.
शुरुआत में किसी एक सदस्य पर हमले की स्थिति में उसे बचाने के लिए समूह के सभी सदस्यों को लड़ना होगा, ऐसा England, France और Canada ने सोचा था।
In the beginning, that idea that Article 5 would compel other allies to fight to defend one ally was the hope of the British and the French and the Canadians.
वो आर्टिकल 5 से यही चाहते थे, लेकिन अमेरिका ने ऐसा नहीं माना, क्योंकि इससे युद्ध की घोषणा को मंजूरी देने का अमेरिकी संसद का अधिकार छिन जाता।
That's what they wanted Article 5 to say. But the United States would not have that because it took away the power of Congress to declare war.
समस्या यह है कि समूह में जितने ज्यादा देश होंगे उतने ही उनके निजी हित होंगे। किसी एक की असहमति और आर्टिकल 5 लागू नहीं होगा।
We have 3.2 million soldiers that need to know what to do.
हमारे 32 लाख सैनिकों को पता होना चाहिए कि उन्हें क्या करना है, इसलिए नहीं कहना काफी नहीं है।
So it's not enough to say no.
और युद्ध में, संकट में या हमले की स्थिति में आप मना तो कर सकते हैं, लेकिन हम पर हमला तो हुआ ना, इसीलिए हमें इसका हल चाहिए।
And in a war, in a crisis, if you are attacked, you can say no, but we're still attacked. So we need a solution. So if somebody says no, then we expect from that nation that says no, an alternative yes.
तो अगर कोई देश नहीं कहता है तो हम उससे एक वैकल्पिक हाँ की उम्मीद करते हैं।
नाटो के सदस्य किसी मिशन से अलग रह सकते हैं। इसे कंस्ट्रक्टिव एब्सटेंशन कहा जाता है। इसका मतलब है कि कुछ देशों की सहमति ना होने के बावजूद नाटो की तैनाती हो सकती है, लेकिन नकारात्मक वोट समस्या बन सकती है।
In the case of an attack, if one nation says we do not support this is Article 5, then the other nations can still act in a multilateral way, but it won't be under a NATO construct.
हमले की स्थिति में अगर कोई राष्ट्र आर्टिकल 5 को नहीं मानता है तो दूसरे राष्ट्र भी बहुपक्षीय रास्ता अपना सकते हैं, लेकिन ये नाटो के ढांचे के बाहर होगा तो ये समस्या होगी।
So this will be a problem.
इसलिए नाटो की स्थापना के मूल विचार समुदाय और एकजुटता से जुड़े हुए हैं।
In the 1950s and into the 60s, there was a real effort to try and connect the people of the NATO countries with each other.
1950 और 60 के दशक में नाटो देशों के नागरिकों के बीच आपसी मेलजोल बढ़ाने की वास्तविक कोशिश की गई थी और इसके लिए गठबंधन में एकजुटता के लिए शैक्षिक आदान प्रदान, study tour व पेशेवर संस्थाओं की भूमिका पर जोर दिया गया था।
And so things like educational exchanges and study tours and professional associations were considered to be very important in building up that solidarity within the alliance.
उस वक्त कई अमेरिकी अधिकारियों ने सिर्फ नेताओं के बीच ही नहीं बल्कि लोगों के बीच भी आपसी संबंध मजबूत करने की दिशा में काफी सोच विचार किया।
And so a lot of American officials spent a lot of time thinking about how to build those relationships, not just between leaders, but between people in that era.
और ऐसे आदान प्रदान किसी एक देश के खास रिवाजों को ध्यान में रखकर शुरू हुए।
दूध, मक्खन, अंडे और चीज खास तरीकों और हुनर के मेल से बनाई जाने वाली पोनलेविक्या और कैमोम्बेयर जैसी चीज बनाने वाले खेतीहरों, चीज निर्माता इन्हें पीढ़ी दर पीढ़ी साझा करते हैं।
इस तरह की आर्काइव सामग्री नाटो के शुरुआती सालों को दिखाती है। वैश्वीकरण के पहले की दुनिया पर आधारित शैक्षणिक फिल्म जिसे नाटो के प्रेस ऑफिस ने बनाया है, तब हथियारों या सैन्य युद्ध कौशल पर जोर नहीं था। इसके बजाय सदस्य देश अपनी परंपरा और संस्कृति के आधार पर गठबंधन से जुड़े थे। ये फिल्में आम लोगों के लिए नहीं बनाई गई थीं। ये सैनिकों को दूसरे देश में पोस्टिंग से पहले दिखाई जाती थीं। ये उनके तैनाती से पहले की ट्रेनिंग का हिस्सा थीं, ये जानने के लिए कि वहां के लोग कैसे हैं और हमें वहां क्या मिलेगा।
And I think this is fascinating.
और मुझे ये दिलचस्प लगता है, वहां पर German officer भी थे जो नाटो के command ढांचे का हिस्सा थे।
There were also German officers who were part of NATO's command structure who had been fighting against the Americans and the British in the Second World War.
वो दूसरे विश्व युद्ध में America और ब्रिटेन के खिलाफ लड़े थे, तो इन्होंने कहीं न कहीं एक दूसरे के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी और शीत युद्ध के दौरान इन्हीं लोगों ने मिलकर इस गठबंधन को खड़ा किया।
So these men had fought beside each other, in some cases had fought against each other, and then worked to build this alliance together during the Cold War.
NATO bases already existed in Federal Germany, and at one of them, an international jet pilot school, men from the United Kingdom, from Western Germany, from the United States, and the airmen of France and those of Italy work and train together.
Federal Germany में नाटो के कई बेस थे और उनमें से एक अंतरराष्ट्रीय jet pilot school था, जहां England, पश्चिमी Germany, America, France और इटली के वायु सैनिक एक साथ काम करते और ट्रेनिंग लेते थे।
वर्ष 1955 में दूसरा विश्व युद्ध खत्म होने के 10 साल बाद Federal Republic of Germany NATO का हिस्सा बना। सामूहिक एकता पर जोर के बावजूद सदस्यों में नाटो द्वारा छोड़े जाने का डर उतना ही पुराना है जितना कि गठबंधन खुद।
This idea that maybe some of the Allies would just sit back in war was constantly on the mind of leaders throughout the Cold War.
पूरे शीत युद्ध के दौरान नेताओं के मन में ये विचार थे कि युद्ध के समय कुछ सहयोगी देश उसमें हिस्सा नहीं लेंगे।
Would the United States really defend Western Europe if, in response, the Soviet Union would fire a nuclear missile at the United States?
क्या America खुद पर रूसी न्यूक्लियर missile दागे जाने के बाद पश्चिमी यूरोप की रक्षा करेगा? और 1950 के दशक के अंत से ही इस तरह के संतुलन बनाए रखना काफी मुश्किल हो गया है।
And so it's from the late 1950s on, this balancing act becomes extremely difficult.
जिस साल पश्चिमी जर्मनी नाटो का सदस्य बना, उसी साल चांसलर कॉनराड आडेनाउर ने अपने अधिकारियों से कानूनी राय जाननी चाहिए। वो ये जानना चाहते थे कि आर्टिकल 5 कितना बाध्यकारी है और जर्मनी पर हमले की स्थिति में अमेरिका की क्या जवाबदेही होगी। वकीलों ने क्या कहा? जहां तक हमले का सवाल है तो हमला हुआ है या नहीं, किस तरह की और कितनी मदद अमेरिका करेगा, ये पूरी तरह उसके अधिकार में है। इसका ये मतलब हुआ कि कोई भी देश ये तय करने के लिए आजाद है कि वो अपने सहयोगी के साथ खड़ा होगा या नहीं।
पहली नजर में आर्टिकल 5 आपको सोचने पर मजबूर करता है कि ओह, अगर मैं किसी नाटो देश पर हमला करता हूं तो बाकी सभी 31 देश एकजुट होकर मुझसे भिड़ जाएंगे। लेकिन जब आप इसे विस्तार से पढ़ते हैं तो ये कहता है कि सभी नाटो सदस्य किसी दूसरे पर हुए हमले को खुद पर हुआ हमला मानेंगे, लेकिन ये नहीं कहता कि ऐसे में वे टैंक और लड़ाकू विमान भेजेंगे। वो इतना जरूर कह सकते हैं कि ठीक है, इस हमले को मैं खुद पर हुआ हमला मानता हूँ, लेकिन फिर भी मैं कुछ करूंगा नहीं।
चांसलर कॉनराड आडेनाउअर आर्टिकल 5 के भरोसे नहीं रहना चाहते थे। वो किसी और तरह की गारंटी चाह रहे थे। अमेरिकी सैनिकों की पश्चिमी जर्मनी की धरती पर तैनाती आडेनाउअर के लिए यही वास्तविक सुरक्षा थी।
One of the reasons it was so important to have American, British, and Canadian forces in Europe was that they served as something of a tripwire for Article 5 or for the other allies to come to aid Europeans or Germany, especially if the Federal Republic was attacked.
अमेरिकी, British और कनाडा के सुरक्षा बलों की यूरोप में मौजूदगी इसलिए महत्वपूर्ण थी क्योंकि ये आर्टिकल 5 या दूसरे सहयोगियों के लिए भी trip wire जैसी थी जो यूरोपीय या खासकर जर्मनी को बचाने आएंगे अगर कभी आक्रमण हुआ। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण राजनीतिक संकेत था क्योंकि कोई भी अमेरिकी राजनेता अमेरिकी सैन्य टुकड़ियों को युद्ध या किसी छोटे से विवाद में भी पूरी अमेरिकी हिस्सेदारी के बिना भाग लेने की इजाजत नहीं देंगे।
It's a very important political signal because no American political leader is going to allow some American troops to get caught up in a war or a small conflict without the totality of U.S. power coming to join that fight.
ये लिथुआनिया में रुकला है। वर्ष 2017 से कई देशों की सेनाएं यहां मौजूद हैं। वो नाटो के बहुराष्ट्रीय बैटल ग्रुप यानी युद्धक गुटों का हिस्सा हैं। 2014 में रूस के यूक्रेन से क्रीमिया को हथियाने के बाद ये छोटे मोबाइल यूनिट नाटो के स्थायी कमांड के तहत गठित किए गए थे। वो एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया और पोलैंड की सीमाओं से लगे नाटो के पूर्वी बॉर्डर पर तैनात हैं। इन सभी युद्धक गुटों में 1000 से 2000 सैनिक हैं और वर्ष 2022 में रूस के यूक्रेन पर सीधे हमले के बाद से और भी बैटल ग्रुप बनाए गए हैं, जिन्हें स्लोवाकिया, हंगरी, रोमानिया और बुल्गारिया में तैनात किया गया है। लिथुआनिया में सुवालकी गैप यानी लिथुआनिया और पोलैंड बॉर्डर के पास 100 किलोमीटर में फैले कॉरिडोर में युद्धक गुटों की जिम्मेदारी जर्मनी पर है। नाटो को लगता है कि यही इलाका है जहां रूस हमला कर सकता है। कर्नल क्लाउस पीटर बर्गर इस वक्त लिथुआनिया में तैनात जर्मन दस्ते के कमांड प्रमुख हैं।
Objektiv betrachtet sind die Kräfte Russlands oder auch Belarus nicht mehr in der Stärke verfügbar, wie es noch vor dem Ukraine-Krieg.
निष्पक्षता से कहूं तो रूस और बेलारूस के बल अब वैसे ताकतवर नहीं हैं जैसा हमने उन्हें Ukraine युद्ध के पहले देखा था।
Viele Kräfte sind abgezogen, in der Ukraine eingesetzt.
काफी बल Ukraine से हटाए और तैनात किए गए हैं, तो मतलब साफ है कि अब हमारे ऊपर कोई बड़ा
Von daher kann man objektiv sagen, dass wir derzeit keine akute Bedrohung haben und der nicht unterliegen.
खतरा नहीं है।
बवेरिया के बैरक से जर्मन सैनिक विमान से यहां पहुंचे हैं। हालांकि उनके टैंकों का अभी कोई अता पता नहीं है। शाम को एक परेड और झंडों का आदान प्रदान है। ये सेनाओं की टुकड़ियों के स्थान परिवर्तन का प्रतीक है। कई लोग 6 महीने बाद घर जा रहे हैं तो कुछ के पास बहुत जरूरी काम है। उन्हें इस बात को साबित करना है कि नाटो लिथुआनिया को सशस्त्र युद्ध की स्थिति में अकेला नहीं छोड़ेगा।
So if Lithuania is attacked, it's not only Lithuania, but it is our soldiers that are working there.
अगर Lithuania पर हमला हुआ तो केवल Lithuania ही नहीं, वहां पर हमारे सिपाही भी तैनात हैं।
And therefore, it is maybe not seen by people as Dutch soil and Dutch or German soil, but it is our soldiers that work there and are going to be attacked.
और तब ये नहीं देखा जाएगा कि ये डच लोगों की जमीन है या Germany की। जिन पर हमला होगा वो हमारे सैनिक होंगे।
इसी सिद्धांत पर कॉनराड आडेनाउअर भी भरोसा करते थे। सुरक्षा की गारंटी मशहूर आर्टिकल 5 भी नहीं देता, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय सैन्य उपस्थिति से इसका भरोसा होता है।
Hier sind die Streitkräfte der Bundeswehr im Rahmen der NATO einsatzbereit, aber auch auf der anderen Seite, um der litauischen Bevölkerung zu zeigen, Achtung, wir sind hier, wir stehen an eurer Seite, Schulter an Schulter.
यहाँ पर मौजूद German बल किसी भी कार्रवाई के लिए तैयार हैं, लेकिन साथ ही वो Lithuania के लोगों को ये भी जता रहे हैं, देखिए हम यहाँ पर आपके साथ खड़े हैं, कंधे से कंधा मिलाकर।
Wir dürfen ja nicht vergessen, das waren ja nicht nur die Amerikaner, sondern mehrere alliierte Staaten, die seinerzeit zum Kalten Krieg hin für unsere Sicherheit Sorge getragen haben.
हम ये नहीं भूल सकते कि शीत युद्ध के दौरान हमारी रक्षा करने वालों में सिर्फ अमेरिका ही नहीं बल्कि अन्य सहयोगी देश भी थे। आप कह सकते हैं कि हम उनका एहसान चुका रहे हैं।
Und das, was wir jetzt holen, ist natürlich ein Payback. Das, was wir an Sicherheit, an Schutz früher erfahren haben, geben wir jetzt mit zurück, um hier an der NATO-Ostflanke den Kameraden hier in Litauen oder auch in den weiteren baltischen Staaten beim Schutz an der NATO-Ostflanke Unterstützung zu gewährleisten.
सुरक्षा और बचाव को लेकर हम अपने पिछले अनुभवों के सहारे दूसरों की मदद कर रहे हैं। हम यहाँ नाटो के पूर्वी छोर की रक्षा करते हुए ये सुनिश्चित करना चाहते हैं कि Lithuania और अन्य Baltic देशों के हमारे साथी भी सुरक्षित हों।
नाटो की रक्षा नीति ज्यादा लोकप्रिय नहीं रही है। यूक्रेन में युद्ध से पहले ब्रिटेन में नाटो की लोकप्रियता रेटिंग 59% थी, वहीं जर्मनी में ये 54% थी और फ्रांस में ये सिर्फ 39%। इससे भी ज्यादा नाटकीय थे आर्टिकल 5 और इसके दायित्वों को लेकर हुए सर्वे के परिणाम। यूक्रेन में लड़ाई से पहले सर्वे में शामिल केवल 32% फ्रेंच लोग ही नाटो सदस्य रोमानिया पर रूसी हमले की संभावित स्थिति में रोमानिया को सैन्य सहायता दिए जाने के पक्ष में थे और केवल 14% जर्मन ही तुर्की पर रूसी हमले की स्थिति में नाटो सदस्य तुर्की के पक्ष में थे। लेकिन नाटो के लिए समर्थन में हमेशा उतार चढ़ाव आता रहा है, शीत युद्ध के समय भी। उदाहरण के लिए 1980 के दशक में पश्चिमी जर्मनी में एक बड़ा शांति अभियान दिखा, जिससे अन्य नाटो देश सोचने लगे कि एक सहयोगी के तौर पर जर्मनी कितना भरोसेमंद है।
The leaders Who built NATO and then the leaders who maintain NATO are frequently talking behind closed doors about Germany and their worries about what Germany will do in the world.
जिन नेताओं ने नाटो की स्थापना की और उसके बाद जिन्होंने इसे चलाया, वो अक्सर जर्मनी के बारे में पीठ पीछे बातें करते हैं और चिंता ये है कि Germany का रवैया क्या रहेगा।
And this takes one of two paths. So one argument earlier in the Cold War is this fear that Germany is going to try and establish itself as an independent, strong power in Europe, and that this will be a return to the first half of the 20th century.
इसके केवल दो ही रास्ते हो सकते हैं। शीत युद्ध के वक्त एक डर ये रहा कि जर्मनी खुद को एक स्वतंत्र और ताकतवर शक्ति के रूप में यूरोप में स्थापित करेगा और ये 20वीं शताब्दी के शुरुआती युग की वापसी होगी।
And that motivates a lot of fears in the 1950s and 1960s.
ये डर 1950 और 1960 के दशक में हावी रहा।
And then there's a switch from the 1960s on.
1960 के दशक से एक बदलाव आया, एक डर और चिंता कि Germany को ताकत हासिल करने को कोई चाहत ही नहीं है।
There's a fear and a worry that perhaps Germans no longer wish to be powerful at all.
यही वो वक्त था जब जर्मनी में परमाणु हथियारों के खिलाफ, नाटो के खिलाफ और जर्मनी में तैनात अमेरिकी बलों के खिलाफ बड़े प्रदर्शन हुए थे।
This is a period when there are major demonstrations in Germany against nuclear weapons, against NATO, against United States forces in Germany.
और वो सोच अब भी जर्मनी के कुछ लोगों में मौजूद है।
मुझे लगता है कि जर्मनी में काफी लोग वैचारिक, राजनीतिक और आर्थिक रूप से एक आरामदायक दायरे में खुशी से बने हुए हैं।
Ich glaube, dass sich sehr, sehr viele Menschen in Deutschland in dieser geistigen, politischen, wirtschaftlichen Komfortzone sehr, sehr wohlgefühlt haben. So nach dem Motto, ja, was auch immer Russland in Syrien macht oder in Georgien oder in der Ukraine, das ist zwar nicht nett, aber das hat mit uns nichts zu tun.
उनका मत है कि सीरिया, Georgia या यूक्रेन में रूस सही नहीं कर रहा है, लेकिन उसका हमसे कोई लेना देना नहीं है।
एकजुटता और समान नजरिए की कमी। साल 2019 में गठबंधन की 70वीं वर्षगांठ के मौके पर फ्रांसीसी राष्ट्रपति इमानुएल माक्रो ने तो आगे बढ़कर नाटो को दिमागी रूप से मृत तक कह दिया था।
फ्रांस की परेशानी ये है कि उसे नाटो से हमेशा ही ज्यादा की चाहत रही है।
Frankreichs Problem mit der NATO war immer, sie wollen mehr von der NATO, nicht sie wollen weniger. Und genauso muss man auch Macrons Kommentar verstehen.
Macron के बयान को उसी नजरिए से समझना चाहिए।
Frankreich war immer einer der Alliierten, der gesagt hat, wir müssen alle mehr machen, als wir bisher tun.
France हमेशा से सहयोगियों को ज्यादा करने के लिए कहता रहा है।
Macron ने नाटो में पूरी तरह से साझी रणनीति की कमी की आलोचना की।
Also in Deutschland gab es ganz lang so eine Scheuklappenhaltung zu allem, was Konflikt betrifft.
लंबे समय तक किसी भी विवाद को लेकर जर्मनी आंखों पर पट्टी बांधे रहा है। माक्रों ये बात समझ चुके हैं।
Und ich glaube, das war der Weckruf von Macron.
ये बात पैसों और सैनिकों की नहीं है।
Also es geht nicht nur darum, wie viel Geld man ausgibt oder wie viele Soldaten man hat, sondern auch, kann man sich überhaupt vorstellen, dass es zum schlimmsten Fall kommt?
इसका मतलब ये पूछना भी है कि क्या आप युद्ध की कल्पना भी कर सकते हैं, क्योंकि अगर ऐसा नहीं है तो ऐसा होने पर आप बिल्कुल बेबस होंगे।
Weil wenn man das noch nicht mal tut, dann ist man wirklich nackt, wenn es dazu kommt.
तय समय से 2 दिन बाद टैंक लिथुआनिया पहुंच गए, लेकिन बैरकों में पहुंचने से पहले एक और बाधा पार करनी थी। उनकी मंजिल से कुछ किलोमीटर पहले टैंकों को दूसरी ट्रेन पर चढ़ाया जाना है। पूर्व में पटरियां अलग अलग गेज की हैं, वो पश्चिम जैसी नहीं है।
आपात स्थिति में ट्रेन यहाँ पर जल्दी पहुंच जाती, हड़ताल भी नहीं होती और जर्मन रेलवे उन्हें यहाँ पर समय से पहुंचा देती।
अगली सुबह से पहले तक टैंक अपने ठिकानों की ओर रवाना नहीं होंगे, जहां वो अगले 6 महीने तक तैनात रहेंगे। अंतिम कुछ किलोमीटर की दूरी वो ग्रामीण सड़कों से तय करते हैं। जल्द ही इस क्षेत्र में जर्मन किंडरगार्टन, स्कूल और सुपरमार्केट दिखने लगेंगे, क्योंकि साल 2027 से एक नई जर्मन ब्रिगेड स्थायी तौर पर लिथुआनिया में होगी। 5000 सैनिक और उनके परिवार यहां पर रहेंगे। यूक्रेन के बाद किसी अन्य पूर्व सोवियत देश पर रूसी हमले की आशंका को देखते हुए ये नाटो की रक्षा रणनीति का हिस्सा है। बाल्टिक क्षेत्र विशेष रूप से चिंता का विषय है। यूक्रेन के उलट यहां पर हमले का मतलब नाटो क्षेत्र पर सीधा हमला होगा। रूस और नाटो के बीच साइबर युद्ध भी छिड़ा है। वर्ष 2023 में वुल्कान फाइल्स लीक से रूसी सरकार के लिए काम कर रहे हैकिंग सेंटरों का पता चला। इससे पता चला कि रूस किस तरह पश्चिम को अस्थिर करने की कोशिश कर रहा था। इस पर नाटो की प्रतिक्रिया रूसी बॉर्डर के नजदीक एस्टोनिया की राजधानी टालिन में देखी जा सकती है। ये cooperative cyber defence centre of excellence है।
So NATO in general has acknowledged the significance and importance of cyber attacks and declared in 2021 that in certain cases, so cumulative effects of cyber
नाटो ने cyber हमलों के महत्व और जरूरत को समझते हुए साल 2021 में ये घोषणा की कि कुछ मामलों में नाटो राष्ट्रों पर cyber हमलों से आर्टिकल 5 के तहत निपटा जाएगा। इसका मतलब है सामूहिक सुरक्षा और प्रतिक्रिया सिर्फ साइबर space तक ही सीमित नहीं रहेगी।
attacks against NATO nations can trigger NATO Article 5, that means collective defense and response might not be limited to cyberspace only.
आपात स्थिति से निपटने के लिए गठबंधन के सर्वश्रेष्ठ साइबर प्रोफेशनल यहां नियमित तौर पर मिलते हैं और वार्षिक लॉक्ड शील्ड्स प्रक्रिया के तहत एक काल्पनिक देश को साइबर हमले से बचाया जाता है।
तो आप इसे हर साल आयोजित होने वाला साइबर defenders का world championship या ओलंपिक्स कह सकते हैं।
So it can be called like the World Championship or Olympics of Cyber Defenders every year. And the purpose of it is to have this multinational environment where the most complex and advanced simulated environment is used like in real case when a nation is under a cyber
और इसका उद्देश्य एक ऐसा बहुराष्ट्रीय वातावरण तैयार करना है जहां जटिल और अत्याधुनिक लेकिन नकली माहौल का इस्तेमाल असल स्थिति की तरह किया जाता है, जहां एक राष्ट्र पर cyber हमला हुआ हो।
एक अन्य वार्षिक आयोजन क्रॉस्ड स्वॉर्ड्स साल 2023 के दिसंबर में हुआ। इसमें जवाबी हमले के साथ खतरे से निपटना शामिल था। इसमें भाग लेने वालों को एक पावर प्लांट ठप करना था, निगरानी कैमरों को हैक करना था और रेल नेटवर्क बंद करना था। अंत में सभी हैक किए गए सर्वर को पॉइंट दिए गए और अंत में एक विजेता घोषित किया गया। सिमुलेशन यानी नकली प्रक्रिया में यूक्रेनी विशेषज्ञ भी शामिल हुए थे। इस बीच दक्षिण दिशा में चंद हजार किलोमीटर की दूरी पर रूसी हैकरों ने यूक्रेनी टेलीफोन नेटवर्क को कई दिनों तक बंद कर दिया था। सोवियत संघ के टूटने के बाद पूर्वी यूरोपीय देशों ने ईस्टर्न ब्लॉक छोड़कर धीरे धीरे नाटो ज्वाइन कर लिया। साल 1999 में पोलैंड, चेक रिपब्लिक और हंगरी इसके सदस्य बने। 5 साल बाद Estonia, Latvia, Lithuania, Bulgaria, Romania, Slovakia और स्लोवेनिया भी साथ आ गए। अल्बानिया और क्रोएशिया साल 2009 में जुड़े। 2017 में मोंटेनीग्रो आया। वहीं यूक्रेन युद्ध के पहले साल 2020 में नॉर्थ मैसेडोनिया नाटो की सदस्यता लेने वाला आखिरी देश बना।
Why is it that so many nations that are former Soviet republics, such as Estonia, Latvia, and Lithuania, or former members of the Warsaw Pact, like Poland, why did they seek to join NATO as soon as they possibly could?
ऐसा क्यों है कि Estonia, Latvia और लिथुआनिया जैसे पूर्व Soviet गणराज्य या वारसॉ पैक्ट के पूर्व सदस्य जैसे पोलैंड जल्द से जल्द नाटो ज्वाइन करना चाहते हैं? Ukraine अब ये क्यों चाहता है?
Why does Ukraine want to do it now?
क्योंकि वो जानते हैं कि रूसी नियंत्रण के अधीन रहना कैसा होता है।
And it's because they know what it's like to be under that Russian control.
कुछ लोगों का मानना है कि रूस की तरफ नाटो का विस्तार कर हम एक तरह से अतिक्रमण कर रहे हैं, मानो हम रूस को धमकी दे रहे हैं। मैं आपसे ये कह सकता हूं क्योंकि मैंने जॉर्ज H.W. Bush प्रशासन में काम किया है। जब वारसॉ पैक्ट टूटा और सोवियत संघ बिखरा, उस वक्त मध्य और पूर्वी यूरोपीय देश सदस्य बनने के लिए नाटो का दरवाजा खटखटा रहे थे। वो दूसरे विश्व युद्ध के बाद से ही सोवियत संघ के नियंत्रण में थे। वो स्वतंत्र होना चाहते थे और अपने ही जैसे पश्चिमी देशों के साथ होना चाहते थे। हमने नाटो की सदस्यता के लिए कोई अभियान नहीं चलाया। जिन देशों ने सदस्यता ली उसकी शुरुआत उन्होंने ही की।
रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के लिए नाटो का पूर्व की ओर विस्तार खतरा और वादा खिलाफी दोनों है। पुतिन की नजरों में ये वादा खिलाफी दूसरे देशों पर रूसी हमले को जायज बनाती है। उन्होंने यूक्रेन पर रूसी हमले के 3 दिन पहले राष्ट्र को संबोधित करते हुए ये स्पष्ट रूप से कहा था।
कीव ने काफी समय पहले नाटो से जुड़ने की रणनीतिक सोच स्पष्ट कर दी थी। हर एक देश को अपनी सुरक्षा व्यवस्था चुनने और किसी सैन्य गठबंधन से जुड़ने का हक है, लेकिन उससे किसी और देश को खतरा नहीं होना चाहिए। और यूक्रेन का नाटो से जुड़ना सीधे तौर पर रूस के लिए खतरा है।
Это прямая угроза
वो चाहते हैं कि हम मान लें कि रूस के लिए कोई खतरा नहीं है, लेकिन हम ऐसे लफ्जों की कीमत जानते हैं।
Но реальную цену таким словам мы хорошо знаем.
साल 1990 में जब German एकीकरण की बात चल रही थी, तब America ने सोवियत नेतृत्व से वादा किया था कि नाटो का अधिकार क्षेत्र या सैन्य उपस्थिति पूर्व की ओर एक इंच भी नहीं बढ़ेगी, और ये भी कि जर्मन एकीकरण का मतलब नाटो का पूर्व की ओर विस्तार नहीं होगा, ये कहा गया था।
В 1990 году, когда обсуждался вопрос об объединении Германии, советскому руководству со стороны США было обещано, что не произойдет распространение юрисдикции или военного присутствия НАТО ни на один дюйм в восточном направлении, и что объединение Германии не приведет к распространению военной организации НАТО на восток. Это цитата.
पूर्व की ओर एक इंच भी नहीं, नाटो ने रूस से ये वादा किया था, जिसे बहुत बार दोहराया जा चुका है। तो क्या पश्चिम ने रूस को धोखा दिया? इतिहासकार मैरी ई सरोट ने अपने अकादमिक जीवन का ज्यादातर वक्त इसी सवाल पर लगाया है। उन्होंने 100 से ज्यादा इंटरव्यू किए, अनगिनत ट्रांसक्रिप्ट, खतों और दस्तावेजों को खंगाला और आखिर में उन्हें स्पष्ट जवाब मिल गया।
What I would really like would be if the Russians would lay down their weapons and go home.
मैं चाहूंगी कि रूसी हथियार डाल दें और अपने घर वापस चले जाएं। मैं इसे मुमकिन नहीं बना सकती, लेकिन एक खास नजरिए से Putin इतिहास की आड़ में अपनी लड़ाई को सही ठहराने की कोशिश कर रहे हैं।
I can't make that happen. But in a certain sense, Putin is trying to use history as a weapon to justify what he's doing. And I am a historian.
और मैं एक इतिहासकार हूँ।
And so in my own little way, it's very minor compared to what the Ukrainians are doing, but in my own little way, I can perhaps take that weapon away from him by showing in a serious, reproducible scholarly way the true narrative, the actual narrative of what happened.
मैं अपने तरीके से, जो यूक्रेनियों के प्रयास की तुलना में बहुत छोटा है, लेकिन मैं अपने छोटे स्तर पर ही असलियत को गंभीरता और साबित किए जा सकने वाले रूप में पेश करके पुतिन से वो हथियार छीन सकती हूँ।
कहानी बर्लिन की दीवार के गिरने के तुरंत बाद शुरू होती है। जर्मनी एकीकरण के कगार पर था, लेकिन एक चुनौती थी। जर्मनी ने दूसरे विश्व युद्ध के बाद बिना शर्त हथियार डाल दिए थे।
तो इस तरह चार विजेताओं, America, France, Britain और Soviet संघ के pass अविवादित रूप से विभाजित Germany और खासकर विभाजित बर्लिन पर कानूनी अधिकार थे।
So the four victor powers, the US, France, Britain, and the Soviet Union, still had undisputed legal rights over divided Germany, and particularly over divided Berlin.
तो जर्मनी को एक करने के लिए इन चारों को वो अधिकार त्यागने पड़े।
So in order for Germany to unify, all four had to give those powers up.
तीन पश्चिमी विजेताओं ने आपस में ही इस बात का आकलन किया कि चौथी शक्ति यानी रूस की मांग क्या होगी। सोवियत संघ के अंतिम नेता मिखाइल गोर्बाचोव जर्मनी के एकीकरण के बदले में क्या चाहेंगे।
The former West German foreign minister, Hans-Dietrich Genscher, was certain that Gorbachev would want the security of knowing, in Genscher's words, that neither Poland nor Hungary is going to join NATO.
पश्चिमी जर्मनी के पूर्व विदेश मंत्री Hans Dietrich Genscher इस बात को लेकर आश्वस्त थे कि Gorbachev ये सुनिश्चित करना चाहेंगे कि पोलैंड और Hungary नाटो में शामिल ना हों। गेंशर के ख्याल से ये सही था और उनका मानना था कि पश्चिमी देशों America, Britain, France और पश्चिमी Germany को Gorbachev को ये प्रस्ताव देना चाहिए।
So Genscher thought that was reasonable and felt strongly that the Western allies, so America, Britain, France, and West Germany, should offer that to Gorbachev.
Genscher ने अमेरिकी विदेश मंत्री जेम्स बेकर के सामने यह प्रस्ताव रखा और उन्हें भी ये ठीक लगा। 9 फरवरी 1990 को बेकर क्रेमलिन में गोर्बाचोव से मिले।
And he says roughly the following.
और मोटे तौर पर उनका कहना था कि कैसा रहे अगर आप Germany पर अपने अधिकार वाले हिस्से को छोड़ दें और हम कहें कि नाटो व उसका अधिकार क्षेत्र पूर्व की ओर एक इंच भी नहीं खिसकेगा।
How about you let your part of Germany go, and we say that NATO and its jurisdiction will move not one inch eastwards.
Meeting के बाद बेकर वापस अपने बॉस और अच्छे दोस्त राष्ट्रपति जॉर्ज H.W. Bush को जानकारी देने अमेरिका चले गए। हालांकि बुश को यह प्रस्ताव कुछ खास पसंद नहीं आया।
बुश ने कहा, जिम, मैं तुमसे बहुत निराश हूं।
Bush says, Jim, I'm disappointed in you.
मुझे नहीं लगता कि नाटो के भविष्य पर हमें सौदेबाजी करनी चाहिए।
I don't think we should negotiate about the future of NATO.
मुझे लगता है कि नाटो ने अभी अभी शीत युद्ध जीता है।
I think NATO just won the Cold War. I think NATO is great just the way it is.
मेरा ख्याल है कि नाटो जैसा है बहुत अच्छा है, तो हम ऐसा नहीं करेंगे और तुम्हें ये बात बतानी होगी।
So we're not going to do that. And you need to let people know.
तो मैंने जो सबसे दिलचस्प चीज पता लगाई वो थी baker की चिट्ठी, जो उन्होंने फरवरी के अंत में पश्चिमी जर्मनी के विदेश मंत्रालय को लिखी थी।
So one of my more interesting discoveries was a letter that Baker then wrote to the West German Foreign Ministry at the end of February saying, I'm sorry, I shouldn't have said that.
उन्होंने लिखा था, मुझे माफ कीजिए, मुझे आपसे ऐसा नहीं कहना चाहिए था, मेरी वजह से भ्रम पैदा हुआ है, अब हम इसके बारे में बात नहीं करेंगे।
I've caused confusion. We need to stop talking about this. And after that, this offer disappears from the American negotiating position.
और उसके बाद अमेरिका ने इस पर कभी सौदेबाजी नहीं की।
2 हफ्ते बाद बुश ने पश्चिमी जर्मनी के चांसलर हेलमुट कोल और उनकी पत्नी को कैंप डेविड स्थित अमेरिकी राष्ट्रपति आवास पर आमंत्रित किया।
Bush said to Kohl pretty much the same thing that he'd said to James Baker.
Bush ने कोल से वही बातें दोहराई जो उन्होंने जेम्स बेकर से कही थीं। हम नाटो के भविष्य को लेकर कोई सौदेबाजी नहीं करेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए।
We're not going to negotiate over the future of NATO. To hell with that. Right? That's a direct quote, to hell with that.
ये सीधे उन्हीं के शब्द थे।
And Kohl responded, okay, but Gorbachev is going to want something in exchange for his bargaining chips.
और इस पर कोल ने कहा कि ठीक है, लेकिन गोर्बाचोव इसके बदले कुछ और तो चाहेंगे ही। फिर कुछ सोचकर कोल ने कहा, शायद वो पैसा भी हो सकता है।
And Kohl thought about it and said, perhaps it will be a question of money.
तो Bush ने उनसे कहा, आप बहुत अमीर हैं।
And Bush responded, you have big pockets. And the later defense minister, Bob Gates, who was basically taking notes around this time, Bob Gates later wrote in his memoirs, at that moment, the strategy became clear.
और बाद में रक्षा मंत्री Bob gets, जो इस घटना को नोट कर रहे थे, उन्होंने इसके बारे में अपने संस्मरण में लिखा कि उस वक्त रणनीति साफ थी कि हम Soviet को घूस देंगे, लेकिन वो धन होगा, न कि नाटो के विस्तार से जुड़े वादे।
We were going to bribe the Soviets out, but with money, not with promises about NATO enlargement.
12 सितंबर 1990 तक 2+4 सौदेबाजी चलती रही। तब तक जर्मन एकीकरण की राह में कोई रुकावट नहीं बची और ये वाक्य कि एक इंच भी पूर्व की ओर नहीं बढ़ेंगे संधि में था ही नहीं।
ये हम जर्मनों के लिए बहुत ही भावुक दिन है। हम जर्मन लोगों का एकीकरण चाहते हैं ताकि वो पूरे यूरोप की स्थिरता में अपना योगदान दे सकें।
This was not amateur hour.
ये यूं ही लिया गया फैसला नहीं था, professional सौदेबाजी हुई थी।
These were professionals negotiating. This was the A-team, as we say in America.
वो ए टीम थी, जैसा कि हम अमेरिका में कहते हैं।
And at the end, what actually was in the contract explicitly allows NATO to enlarge across the former Cold War front line.
और अंत में कॉन्ट्रैक्ट में ये साफ तौर पर लिखा हुआ था कि नाटो शीत युद्ध के मोर्चे पर भी अपना विस्तार कर सकता है। मुझे लगता है कि ये सबसे महत्वपूर्ण है।
That, I believe, is what is most important.
Soviet संघ ने न सिर्फ समझौते पर दस्तखत किए और उसकी पुष्टि की, बल्कि इसके एवज में करोड़ों के Deutsche mark check भी भुनाए।
And the Soviet Union not only signed that accord, not only ratified it, but also cashed the associated check for billions of Deutschmarks.
Putin उसका जिक्र नहीं करते हैं, वो सिर्फ शुरुआती सौदेबाजी की संभावनाओं के बारे में बात करते हैं, लेकिन हकीकत को दरकिनार कर जाते हैं।
That Putin doesn't mention. So what Putin does is he mentions the early phase of negotiations where that was a possibility, but then he ignores what actually happened at the
कुछ ही महीनों बाद सोवियत संघ का विघटन हो गया। वारसॉ पैक्ट आधिकारिक रूप से भंग हो गया। क्रेमलिन में सोवियत का झंडा नीचे आ गया। नाटो और पश्चिम जीत चुके थे। अचानक एक प्रश्न उठा कि अब नाटो क्या करेगा।
नाटो को बनाए रखने के कई कारण हैं। एक वजह यह है कि सिर्फ शीत युद्ध के खत्म हो जाने भर से ही वैश्विक राजनीतिक मुद्दे समाप्त नहीं हो गए थे। इस बात की कोई गारंटी नहीं थी सोवियत संघ और बाद में रूस शांति से रहेगा।
1990 के बाद पीस डिविडेंड यानी शांति में हिस्सेदारी का विचार सामने आया। सभी यूरोपीय देश, पश्चिम के साथ साथ रूस और सोवियत संघ के पूर्व देश भी अपने हथियार कम करने लगे। इसके पीछे तर्क ये था कि अगर सभी के पास कम हथियार होंगे तो ये संकेत होगा कि कोई भी विवाद नहीं चाहता।
कुछ वर्षों तक जरूर ऐसा लगा कि उस सोच ने काम किया। रूस और पश्चिम के संबंध सुधरे। 1997 में रूस के राष्ट्रपति बोरिस येल्तसिन और नाटो देशों के नेताओं के बीच नाटो रशिया फाउंडिंग एक्ट नामक समझौता हुआ। जर्मन राजनयिक वोल्फगांग इशिंगर इसकी वार्ताओं में शामिल थे।
1990 के दशक की पहली छमाही में रिश्तों में कोई टकराव या तनातनी नहीं थी। मॉस्को को पश्चिम के साथ सहयोग की जरूरत थी। रूस को तुरंत G7 में जगह मिल गई, जिससे हम अचानक G8 हो गए।
नाटो रूस फाउंडिंग एक्ट साफ साफ कहता है कि नाटो और रूस एक दूसरे को दुश्मन नहीं मानेंगे।
मेरे लिए आज का दिन काफी मायने रखता है और मैं उम्मीद करता हूं कि फाउंडिंग एक्ट पर दस्तखत के बाद से यूरोप के लिए एक नया युग शुरू होने जा रहा है। शांत यूरोप, यूरोपीय महाद्वीप का भविष्य इतना आसान नहीं है।
फाउंडिंग एक्ट में पश्चिम ने रूस को काफी रियायतें दी।
हम इस बात पर राजी हुए कि नाटो के किसी भी भावी पूर्वी सदस्य राष्ट्र की जमीन पर परमाणु हथियारों की तैनाती नहीं की जाएगी। बात खत्म, कोई अगर मगर नहीं। हमने ये भी स्वीकार किया कि उन देशों में तैनात की जाने वाली नाटो सदस्य देशों की सैन्य टुकड़ियां भी छोटी होंगी।
मॉस्को स्थित रशियन इंटरनेशनल अफेयर्स काउंसिल के अकादमिक निदेशक आंद्रे कोर्तुनोव कहते हैं कि नाटो उस समझौते पर कायम रहा।
Я согласен с тем, что между
मैं मानता हूं कि 2014 से 2022 के बीच
2014 и 2022 годами Североатлантический альянс проявлял определенную сдержанность в том, что касается размещения новых контингентов вооруженных сил и тяжелых вооружений на своем восточном фланге.
नाटो ने पूर्वी छोर पर नई सैन्य टुकड़ियों और भारी हथियारों की तैनाती में संयम बरता। ये सिर्फ इसलिए किया गया ताकि उन पर नाटो Russia founding act के उल्लंघन का आरोप न लगे।
Это было сделано, судя по всему, для того, чтобы избежать обвинений в нарушении положений основополагающего акта России и НАТО, который не позволяет сторонам.
एक्ट के मुताबिक रूसी सीमाओं के पास हथियारों के बड़े जखीरे नहीं रखे जा सकते।
वहीं दूसरी तरफ रूस कुछ और ही कर रहा है। हमें ये मानकर चलना चाहिए कि कालिनिनग्राद में न्यूक्लियर मिसाइल सिस्टम हैं, जो यहाँ बर्लिन पहुंचने से पहले हमें ज्यादा चेतावनी नहीं देंगे। वहां कुछ चल रहा है। हमने वैसा कुछ भी नहीं किया है। हमने इस दिशा में ऐसा कुछ भी नहीं किया है जो एकीकरण से पहले नहीं था, यानी शीत युद्ध के दौरान।
1999 में पुतिन के रूसी राष्ट्रपति बनने के बाद भी रूस और नाटो के संबंध अच्छे थे। लगा जैसे पुराने दुश्मन दोस्त बन गए। हालांकि एक नया दुश्मन पैदा हो चुका था, आतंकवाद। नाटो का आर्टिकल 5 अब तक सिर्फ एक ही बार लागू हुआ है, 11 सितंबर 2001 के आतंकी हमले के बाद।
आज हमारे देशवासी, हमारी जिंदगी, हमारी आजादी जानबूझकर किए गए घातक आतंकी हमलों से खतरे में आ गई है। बिल्डिंगों में विमानों के घुसने वाली फोटो, आग की लपटें, भरभरा कर गिरती बड़ी इमारतों ने हमें अविश्वास से भर दिया।
उस वक्त स्टेफानी बाब्स्ट ब्रसेल्स के नाटो मुख्यालय में सुरक्षा सलाहकार थीं। उन्होंने ये सब करीब से देखा है।
उस वक्त यानी हमले के समय और हमले के बाद इस बात की आशंका थी कि अभी और हमले होंगे, लेकिन कहाँ हमें नहीं पता था। मुझे अभी भी याद है कि नाटो मुख्यालय में हम कर्मचारी कितने डरे हुए थे। हमें लगा कि हम भी निशाने पर थे।
तुरंत फुरत नॉर्थ अटलांटिक काउंसिल की मीटिंग बुलाई गई।
अमेरिकी राजदूत ने आंखों देखी घटना का विवरण देते हुए शुरुआत की। उन्होंने ये बताने की कोशिश की कि हमले के कुछ ही घंटों के भीतर सरकार ने उस घटना का आकलन किया।
जो उन्हें पता था, खासकर खुफिया सूचनाओं के बारे में। तत्कालीन महासचिव जॉर्ज रॉबर्टसन ने कहा कि एलाइड सदस्यों के बीच आम सहमति थी। हम प्रभावित देश अमेरिका के साथ मजबूती के साथ खड़े थे और वो सब आर्टिकल 5 के दायरे में हो रहा है।
Dass wir uns solidarisch auf die Seite Amerikas stellen, des betroffenen Landes, und dass das unter Artikel 5 des Washingtoner Vertrages geschieht.
Council इस बात पर राजी हुई कि अगर ये साबित हो गया कि अमेरिका पर किया गया ये हमला बाहर से प्रायोजित था तो वाशिंगटन संधि के आर्टिकल 5 के अनुसार एक्शन लिया जाएगा।
उस संबंध में आर्टिकल 5 को लागू करने में काफी जोखिम था, क्योंकि किसी को नहीं पता था कि अगले एक सप्ताह में क्या होने वाला है। क्या अमेरिका अपने सहयोगियों से तुरंत सैन्य मदद की मांग करेगा? हमले के 48 घंटे बाद तक किसी को ये पता नहीं था।
Stunden nach den Anschlägen niemand sagen.
हमले के जवाब में अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने 2001 में आतंक के खिलाफ युद्ध छेड़ दिया। उसके बाद अफगानिस्तान में चली लड़ाई में सभी नाटो देशों सहित कुल 70 देशों ने भाग लिया और रूस। हमले के कुछ दिनों बाद पुतिन ने जर्मन संसद को संबोधित किया।
9/11 के बाद पुतिन उन कुछ पहले लोगों में से थे जिन्होंने अपनी संवेदना प्रकट करते हुए मदद की पेशकश की थी। उस वक्त भी संबंध स्थिर ही थे।
लेकिन देवियों और सज्जनों, अगर हम सुरक्षा के बारे में बात कर रहे हैं तो हमें साफ पता होना चाहिए कि हमें किससे और कैसे बचने की जरूरत है। इस संबंध में मैं 11 सितंबर को अमेरिका में हुए विध्वंसक हमले का जिक्र किए बिना नहीं रह सकता। पूरी दुनिया में लोग पूछ रहे हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है और इसके लिए कौन जिम्मेदार है। मुझे लगता है कि हम सब जिम्मेदार हैं, खासकर हम राजनेता। हम अभी भी पुराने मूल्यों के साथ ही जी रहे हैं। हम साझेदारी की बात तो करते हैं, लेकिन आपस में हमने अभी तक भरोसा करना नहीं सीखा।
पुतिन ने अफगानिस्तान में अलकायदा के खिलाफ लड़ाई में नाटो का समर्थन किया था। नाटो का कुछ साजो सामान रूस से होकर गुजरता था। उस समय पुतिन ने रूस के नाटो ज्वाइन करने के बारे में भी सोचा था।
इस सहयोग से नाटो देश और रूस दोनों को ही आर्थिक और राजनीतिक फायदे हुए थे।
И на некоторых направлениях, особенно если мы говорим о периоде начала столетия, эта работа оказалась более чем продуктивной.
21वीं सदी की शुरुआत में रूस और पश्चिम के बीच काफी सहयोग हुआ। इसका सबसे बड़ा उदाहरण शायद वो यातायात सुविधा है जो रूस ने अफगानिस्तान युद्ध के दौरान नाटो को दी।
Ну, наверное, наиболее яркий пример такого сотрудничества – это те транзитные возможности, которые Россия предоставила Североатлантическому альянсу после начала военной операции на территории Афганистана.
कथित नॉर्दर्न ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर ने कुछ सालों के लिए अच्छा काम किया। ये काफी प्रभावी रहा।
Так называемый северный транспортный коридор, который работал в течение нескольких лет и который, в общем, оказался эффективным.
वर्ष 2002 से रूस और नाटो के प्रतिनिधि नाटो रूस काउंसिल में नियमित रूप से मिलते रहे। नेताओं के बीच अच्छे संबंध थे।
Er hat gesagt, dass in Brüssel dort jetzt der NATO-Rat Russland wird.
उन्होंने कहा है कि नाटो रूस काउंसिल का मुख्यालय अब Belgium Brussels में होगा, तो मैं सलाह दूंगा कि उसका नाम house of Soviets रखा जाए।
Ich möchte also vorschlagen, dass das Hauptquartier umbenannt wird in das Rat, das Haus der Sowjets.
वो ठीक रहेगा।
Das ist vielleicht der Räte also, das ist vielleicht angebracht.
Der Slippery Slope, die Abwärtsbewegung, die fing an, falls sie nicht schon vorher angefangen hat, spätestens mit der amerikanischen Entscheidung, die Irak-Intervention durchzuführen.
Iraq में अमेरिकी हस्तक्षेप की वजह से संबंध जरूर बिगड़ने लगे, क्योंकि Moscow को लगने लगा कि चीजें हद से बाहर जा रही हैं।
Weil natürlich in Moskau das Gefühl hatte, oh, jetzt ist aber eine rote Linie überschritten, wenn die Amerikaner in dieser Form, noch dazu, wie sich hinterher herausstellte, mit falschen Infos, so einen Krieg mit zigtausenden von Panzern und Soldaten vom Zaune reißen, wo soll das denn enden?
अगर America वहां पर हजारों टैंक और सैनिकों के साथ युद्ध करेगा तो इसका अंत कहां होगा, जो कि बाद में गलत सूचना निकली।
ये रूस और पश्चिम के अच्छे संबंधों की समाप्ति की शुरुआत थी। चीन और फ्रांस की तरह ही रूस ने भी संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में इराक को लेकर अमेरिकी कदम का विरोध किया था। फिर भी अमेरिका ने हमला किया यूएन की मंजूरी के बिना। इराक में अमेरिका और उसके सहयोगियों की कार्रवाई के 4 साल बाद 2007 में पुतिन म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में बोले। उन्होंने जर्मन या अंग्रेजी के बजाय रूसी भाषा में संबोधित किया और उन्होंने अमेरिका और उसके सहयोगियों की नीतियों की आलोचना की।
इस कॉन्फ्रेंस के स्वरूप के अनुसार मैं किसी झूठे दिखावे और खोखले राजनयिक वादों के बिना आसानी से अपनी बात रख सकता हूं।
формат конференции позволяет।
Для Запада сам факт поддержания контактов между Москвой и Брюсселем очень часто интерпретировался как некое одолжение, которое Россия получала со стороны НАТО.
पश्चिम में Moscow और ब्रसेल्स के बीच जारी संपर्क को रूस के प्रति नाटो के बड़प्पन के तौर पर देखा जाता था। काउंसिल का काम लगभग सिर्फ सूचनाओं के आदान प्रदान तक ही सीमित रह गया था, लेकिन निर्णय लेने में उसकी कोई भूमिका नहीं थी।
Совет воспринимался почти исключительно как механизм обмена информацией, механизм, который не имел никаких серьезных функций в области принятия решений.
जाहिर है, इन दो सोचों का कभी न कभी आपस में टकराव तय था।
И естественно, что вот эти два подхода рано или поздно должны были столкнуться.
Мы видим все большее пренебрежение основополагающими принципами международного права.
हम लगातार देख रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय कानून के बुनियादी सिद्धांतों, विशिष्ट नियमों और यहां तक कि एक देश के पूरे कानूनी ढांचे का उल्लंघन हो रहा है।
Больше того, отдельные нормы, да по сути чуть ли не вся система права одного государства, прежде всего, конечно, Соединенных Штатов,
खासकर अमेरिका ने आर्थिक नीति, मानवता समेत हर मोर्चे पर राजनीतिक सीमाएं लांघी हैं और ये दूसरे देशों पर भी थोपा जा रहा है।
перешагнула свои национальные границы и, по сути, во всех сферах, и в экономике, и в политике, и в гуманитарной сфере навязывается другим государствам.
ये किसे पसंद आएगा?
Ну, кому это понравится? Кому это понравится?
Haben wir wahrscheinlich falsch reagiert.
शायद हमने बिना सोचे समझे प्रतिक्रिया दे दी।
Man reagierte im Prinzip so, ach ja, der muss sich mal abreagieren.
दरअसल वो प्रतिक्रिया सिर्फ बात को टालने के लिए दी गई थी और उम्मीद थी कि अगले दिन सब पहले जैसा सामान्य होगा, लेकिन वो गलत आकलन था।
Der muss mal ein bisschen Dampf ablassen. Und morgen früh machen wir Business as usual. Das stellte sich als eine Fehleinschätzung heraus, die wir dann spätestens 2008 erleben mussten, als Russland auf die georgischen Aufwallungen mit massiver militärischer Macht reagiert.
हमें इसका पता चला साल 2008 में, जब रूस ने Georgia में विद्रोह का जवाब कड़ी सैन्य कार्रवाई से दिया। उसके बाद तो चीजें बिगड़ती ही चली गईं।
Und ab da ging es dann wirklich bergab.
2014 में रूसी सेना ने यूक्रेन से क्रीमिया हथिया लिया। देश के पूर्वी इलाके में मौजूद रूसी समर्थक विद्रोहियों को हथियार और जरूरत के सामान और कभी-कभी सैन्य शक्ति भी उपलब्ध करवाई गई थी। इस पर रूस का कहना था कि वो सिर्फ अपनी भाषा और संस्कृति की रक्षा कर रहा है, लेकिन दरअसल वो शायद यूक्रेन को नाटो सदस्य नहीं बनने देने की जुगत थी, क्योंकि विवाद में शामिल कोई देश नाटो का सदस्य नहीं बन सकता। इसी क्रम में रूस ने यूक्रेन पर 2022 में भी हमला किया। उससे एक सप्ताह पहले ही रूसी विदेश मंत्री ने नाटो रूस काउंसिल की समाप्ति की घोषणा की थी।
वो 1997 की सीमा वाली स्थिति चाहते हैं।
They want to go back to the borders of 1997. They sent a concept treaty text to NATO in December 2021.
उन्होंने December 2021 में नाटो को एक concept treaty text भेजा था, जिसका मतलब ये हुआ कि वर्ष 1997 के बाद से जो भी देश नाटो के सदस्य बने हैं वो दूसरे दर्जे के सदस्य माने जाएंगे और निश्चित तौर पर अस्वीकार्य है।
And that means that basically all the countries that since 1997 have become a member of NATO would sort of become a second-class member. Of course, that is unacceptable.
पुतिन चाहते हैं कि नाटो छोटा रहे, लेकिन ये बड़ा होता जा रहा है। फिनलैंड ने 2023 में सदस्यता हासिल की, स्वीडन ने 2022 में आवेदन किया, लेकिन उसे शुरू में सदस्यता नहीं मिली थी। 20 महीनों तक तुर्की के राष्ट्रपति रेचप तैयप एर्दोआन स्वीडन के आवेदन के विरोध में अड़े रहे। हंगरी ने तो उससे भी ज्यादा समय तक विरोध किया। जब भी किसी नए सदस्य के आवेदन की बात आती है तो सभी मौजूदा सदस्यों के पास वीटो अधिकार होता है।
Also die Schweden haben sich jetzt wirklich seit über einem Jahr vorbereitet.
Sweden एक साल से भी ज्यादा समय से तैयारी कर रहा था।
Sie haben eine unglaublich wichtige, in ihrer Geschichte geradezu historische Entscheidung getroffen.
उन्होंने एक बहुत ही अहम फैसला लिया जो सच में ऐतिहासिक था।
Sie mussten das durch das Parlament bringen.
उन्हें इसे अपनी संसद में ले जाना पड़ा।
Das war eine schwierige politische Geschichte für sie.
ये एक कठिन राजनीतिक कदम था और जब वो दरवाजे पर थे तब उन्हें मिन्नतें करनी पड़ी।
Und nun stehen sie vor der Tür und sind von zwei Leuten quasi abhängig.
कमोबेश वो सिर्फ दो लोगों पर निर्भर थे, एक Hungary के प्रधानमंत्री ओरबान और दूसरे तुर्की के राष्ट्रपति Erdogan.
Also von Herrn Orban und von Herrn Erdogan, und dürfen da quote unquote weiter irgendwie rumbetteln.
Erdogan को इस बात से ऐतराज था कि स्वीडन अपने यहां कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी या पीकेके से संबंधित गुटों के खिलाफ कोई ठोस कदम नहीं उठा रहा है। पीकेके को तुर्की ने प्रतिबंधित कर रखा है, जबकि यूरोपीय संघ इसे आतंकी गठबंधन मानता है।
Mein ehemaliger Boss, der NATO-Generalsekretär Jens Stoltenberg, ist wie oft nach Ankara gepilgert, extra mit Blick auf die Erweiterung von Finnland und Schweden, um Herrn Erdogan zu überzeugen.
मेरे पूर्व बॉस और नाटो के पूर्व महासचिव येंस स्टोल्टेनबर्ग ने कई बार Ankara की यात्रा की ताकि Finland और Sweden नाटो join कर लें।
Also man arbeitet mit Appellen, mit ihr müsst doch, mit Überzeugungsarbeit.
हमने एर्दोआन को मनाने के लिए अपील और कोशिशें की और कुछ हद तक deal भी की।
So. Und ein Stück weit auch mit Deals.
Researcher Yashar Aydin कहते हैं कि एर्दोआन ने नाटो का खूब फायदा उठाया है। आयदिन ने German Institute for International and Security Affairs में अपने कार्यकाल के दौरान काफी सालों तक तुर्की की विदेश नीति का अध्ययन किया है।
Aber das hat auch einen taktischen Grund.
तुर्की के इस रुख के पीछे खास वजह है।
Türkei möchte halt von USA mehr Vorteile erpressen, wenn man das so sagen darf.
अगर आप उस तरह से देखें तो वो अमेरिका से ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाना चाहता है। उदाहरण के लिए ये F-16 लड़ाकू विमान हासिल करने से जुड़ा है।
Es geht um den Erwerb von F-16 Kampfjets zum Beispiel.
तुर्की आसानी से नहीं मानने वाला है, वो सौदेबाजी कर रहे हैं।
Türkei möchte es nicht einfach haben. Das Land verhandelt.
इस बीच नाटो के सामने अभी भी वही पुराना सवाल है कि हमले की स्थिति में गठबंधन कितना एकजुट रहेगा। सर्वे के मुताबिक 3/4 तुर्क नाटो सहयोगी अमेरिका को सबसे बड़ा खतरा मानते हैं। नाटो को भी सिर्फ 23% तुर्क ही पसंद करते हैं। इस बीच एर्दोआन ने सालों तक रूस से दोस्ती वाला रिश्ता रखा है। पश्चिम के प्रतिबंधों के बावजूद अंकारा और मॉस्को के बीच गहरे व्यापारिक संबंध रहे हैं। यूक्रेन पर रूसी हमले के बाद साल 2023 में एर्दोआन ने रूस को पश्चिम के जैसा ही भरोसेमंद सहयोगी बताया था।
Das Verhältnis zwischen Türkei und Russland ist geprägt einerseits durch Kooperation, andererseits durch Konflikt.
तुर्की और रूस के संबंध एक तरफ सहयोग तो दूसरी तरफ विवादों से जुड़े रहे हैं। तुर्की रूस पर प्रतिबंधों का विरोध करता है।
Türkei trägt die Russland-Sanktionen nicht ein.
उसकी रूस से बातचीत जारी रखना भी काफी महत्वपूर्ण है, लेकिन दूसरी तरफ Ankara ने क्रीमिया पर रूस के कब्जे को स्वीकार नहीं किया।
Türkei führt Gespräche mit Russland, was auch sehr wichtig ist. Aber auf der anderen Seite hat die Türkei die Annexion von Krim zum Beispiel nicht anerkannt.
तुर्की ने Ukraine का पहले भी समर्थन किया है और अब भी कर रहा है।
Türkei hat und unterstützt weiterhin die Ukraine.
Russland hat sein strategisches partnerschaftliches Verhältnis zu den Türken vor etlichen Jahren bereits begonnen zu intensivieren.
सालों पहले रूस ने तुर्की के साथ रणनीतिक साझेदारी बढ़ानी शुरू कर दी थी। दोनों देशों के बीच आर्थिक और ऊर्जा नीति पर आपसी साझेदारी है।
Es gibt zwischen diesen beiden Staaten eine enge energiepolitische und wirtschaftliche Abstimmung. Es gibt einen engen militärischen Austausch.
सैन्य और खुफिया मामलों में भी दोनों एक दूसरे के नजदीकी सहयोगी हैं।
Es gibt einen geheimdienstlichen Austausch. Das alles ist nicht gut für die Allianz.
ये गठबंधन के लिए ठीक नहीं है। मैंने किसी भी देश के बारे में नहीं सुना कि वो तुर्की को बाहर करने की धमकी पर विचार कर रहा हो, या दूसरे शब्दों में वो अपना फायदा देख रहे हों और अंकारा पर दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हों कि नाटो की सदस्यता मिलनी जरूरी नहीं है।
Ich habe nirgendwo gehört, dass auch nur eine Nation, eine Hauptstadt ernsthaft anfängt nachzudenken, der Türkei beispielsweise mit Austritt zu drohen. Also dass man versucht, selber Hebel zu finden, um der Türkei zu signalisieren, eine Mitgliedschaft in der NATO ist nicht in Stein gemeißelt.
नाटो को तुर्की की जरूरत है, न कि तुर्की को नाटो की। भौगोलिक रूप से तुर्की के सहारे ही नाटो काला सागर और इस्लामिक दुनिया तक पहुंच सकता है, लेकिन सबसे बढ़कर नाटो उसकी सैन्य शक्ति पर भरोसा रखता है। तुर्की गणराज्य ने अपनी 100वीं वर्षगांठ पर अपनी सैन्य शक्ति का प्रदर्शन किया। सैन्य संख्या के लिहाज से गठबंधन में अमेरिका के बाद तुर्की ही दूसरा सबसे बड़ा सैन्य शक्ति वाला राष्ट्र है, वो भी काफी बड़े अंतर से। फ्रांस तीसरे नंबर पर है, जिसकी सैन्य संख्या तुर्की की आधी से भी कम है। मतलब कि तुर्की सैन्य रूप से नाटो पर ही निर्भर नहीं है, लेकिन फिर भी अंकारा हालात से खुश है।
Weder in der Vergangenheit noch aktuell gibt es in der Türkei eine Debatte, in der ein Austritt aus der NATO diskutiert wird.
तुर्की में ना ही पहले कभी नाटो छोड़ने को लेकर सवाल उठे हैं और ना ही अब उठ रहे हैं। सरकार ने हमेशा ऐसी बहस से परहेज किया है।
Und die Regierung hat sich bisher auf solche Debatten nicht eingelassen.
मेरा मानना है कि रणनीतिक तौर पर तुर्की के लिए ये काफी फायदेमंद है कि एक क्षेत्रीय शक्ति होने के साथ ही पश्चिम से भी उसके अच्छे संबंध हैं। इससे उसे दोगुनी सुरक्षा मिलती है। वो अपने क्षेत्र में अपनी ताकत का प्रदर्शन करता है, जैसे उसने यूक्रेन को रूस के खिलाफ करने में किया। वो काला सागर और सीरिया में अपनी स्थिति पर ध्यान केंद्रित रखता है। साथ ही उसे नाटो और पश्चिम की सुरक्षा भी मिली हुई है। ये तुर्की के लिए रणनीतिक फायदे की बात है। अगर वो इसे छोड़ देंगे तो मोलभाव नहीं कर पाएंगे। फिलहाल वो बहुत ही कुशलता से तालमेल बनाए हुए हैं। इसीलिए फिलहाल मुझे नहीं लगता कि तुर्की या कम से कम एर्दोआन जैसे माहिर खिलाड़ी के लिए ये एक उचित विकल्प है।
sehr gut spielt.
Ist
Erdogan बहुत ही सूझबूझ वाले और चौकस व्यक्ति हैं।
In der NATO hat er die Möglichkeit,
नाटो के सदस्य होने के नाते वो वैश्विक मुद्दों को प्रभावित कर सकते हैं। ये उन्हें रूस और यूरोप के मुकाबले मजबूत स्थिति देता है। वो दुनिया के शक्तिशाली राष्ट्रों के साथ हैं, उसे क्यों छोड़ना?
Ländern der Welt, warum soll man aus diesem Club austreten?
America नाटो का सबसे अहम सदस्य रहा है। वो इसकी शक्ति और भविष्य दोनों के लिए अहम है।
आज हम यहाँ पर एक महत्वपूर्ण फैसला सुनाने आए हैं जो हर एक शहर, सभी देशों की राजधानियों और सत्ता के सभी गलियारों में सुनाई देगा। आज से हमारा देश एक नई सोच के साथ चलाया जाएगा। आज के बाद सिर्फ अमेरिका पहले होगा। अमेरिका पहले।
The United States plays an extremely important coordinating role in NATO.
नाटो में अमेरिका की संयोजक के तौर पर काफी महत्वपूर्ण भूमिका है।
The president is the most important person in the alliance, and without an American president and all of that means in terms of American military and nuclear power, the alliance itself would be just a shadow of itself.
गठबंधन में राष्ट्रपति की भूमिका अहम है। एक अमेरिकी राष्ट्रपति, अमेरिकी सेना व परमाणु ताकत जैसे संसाधनों के ना होने का मतलब होगा कि गठबंधन एक छाया के सिवा कुछ नहीं रह जाएगा।
मान लीजिए कि इटली नाटो में ना रहने का फैसला करने लगे तो वो बात अलग होगी। ये हाल के वर्षों का सबसे नाटकीय घटनाक्रम है कि इस बीच जिस देश के नाटो की सदस्यता छोड़ने का डर रहा है वो अमेरिका है।
जुलाई 2018 में नाटो के महासचिव येंस स्टोल्टेनबर्ग और अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ब्रसेल्स की एक मीटिंग के दौरान कैमरे के सामने झगड़ते दिखे।
जर्मनी सिर्फ 1% से कुछ ही ज्यादा दे रहा है, जबकि अमेरिका उससे कहीं बड़ी जीडीपी का 4.2% दे रहा है, जो मुझे सही नहीं लगता। हम जर्मनी की रक्षा कर रहे हैं, हम फ्रांस की रक्षा कर रहे हैं, हम सभी की रक्षा कर रहे हैं, और फिर भी हम सुरक्षा पर अपना काफी पैसा खर्च कर रहे हैं, और ये दशकों से चलता आ रहा है। और तब कई देश जाकर रूस के साथ पाइपलाइन की डील कर आते हैं। वो रूस के खजाने में करोड़ों डॉलर दे आते हैं। मुझे लगता है कि ये बहुत ही गलत है। और जर्मनी के पूर्व चांसलर उस पाइपलाइन कंपनी के प्रमुख हैं जो गैस सप्लाई करती है।
2014 में सदस्य राष्ट्र अपनी जीडीपी का 2% रक्षा पर खर्च करने को राजी हुए, लेकिन अमेरिका के अलावा शायद ही कोई देश ऐसा कर रहा है। डोनाल्ड ट्रंप के कार्यकाल के दौरान जॉन बोल्टन करीब 18 महीने तक अमेरिका के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार रहे, जब तक कि राष्ट्रपति ने उन पर इस्तीफा देने का दबाव नहीं डाला।
जब मैं राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बना तो मुझे लगा कि राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े फैसलों का भार और जिम्मेदारी डोनाल्ड ट्रंप पर असर डालेगी और उनसे पहले आए अमेरिका के 44 राष्ट्रपतियों की तरह उन्हें भी अनुशासित करेगी।
बोल्टन वहां पर नाटो सम्मेलन के दूसरे दिन मौजूद थे जब ट्रंप ने एक भयंकर कांड लगभग कर ही दिया था।
हाँ, मैं कार में था और ब्रसेल्स स्थित अपने राजदूतावास की ओर जा रहा था जहां राष्ट्रपति रुके हुए थे, और उन्होंने मुझे कार में बुलाया और कहा कि मुझे लगता है कि आज हमें कुछ ऐतिहासिक करना चाहिए। मुझे लगता है कि हमें नाटो से बाहर हो जाना चाहिए। और मैंने अचंभित होकर कहा कि ठीक है, इस पर बात करते हैं, मैं वहां पहुंचने ही वाला हूं। और जैसे ही मैंने फोन बंद किया, मैंने तुरंत विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो, राष्ट्रपति भवन के chief of staff John Kelly से बात की। मैंने रक्षा मंत्री जिम मैटिस से बात करने की कोशिश की ताकि उन्हें कह सकूं कि सब तैयार रहें। मुझे ये बहुत ही गंभीर मसला लगा।
नाटो के इतिहास में पहली बार ऐसा लगा कि सच में अमेरिका बाहर हो सकता है।
मैं इस बात को लेकर ज्यादा चिंतित था कि ट्रंप कहीं वहां पर नाटो से बाहर होने की घोषणा ना कर दें। इसलिए नहीं कि हमने वैसा सोचा नहीं था, ना ही इस कारण कि हमने राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद में भी इसके बारे में चर्चा नहीं की थी, बल्कि इसलिए क्योंकि अगर ट्रंप ने एक बार बोलना शुरू किया तो वो बस आगे बढ़कर बोलते ही जाते। और एक समय तो ट्रंप ने मुझसे कहा था कि वो मेरी जगह पर उसको रखेंगे जो उनसे बहस ना करे और उनकी हाँ में हाँ मिलाए जब वो ऐसी बातें कहें कि मैं नाटो से बाहर होना चाहता हूँ। मेरी उनसे आखिरी बात तब हुई जब वो नाटो के मीटिंग रूम में एक बड़े से टेबल पर थे। उन्होंने मुझे बुलाया और पूछा, अच्छा बताओ कि क्या हमें ये करना चाहिए? और मैंने कहा कि ज्यादा कुछ मत कीजिए, जो हो रहा है होने दीजिए। और तब मैं वापस जाकर बैठ गया। और जब मैं बैठा तो मुझे नहीं पता था कि वो क्या करेंगे।
I think
मुझे लगता है कि अगर कोई दूसरा राष्ट्रपति होता तो ये मजाक के तौर पर लिया जाता, लेकिन क्योंकि लोग जानते हैं कि जितनी नाटो को अमेरिका की जरूरत है उतनी ही जरूरत अमेरिका को नाटो की है, इसलिए कोई भी उस बात को गंभीरता से नहीं लेता।
with a normal president, it would have been seen as a blip because people know the United States needs NATO just as much as NATO needs the United States. So nobody would have taken it serious. He comes across as not truly appreciating the significance of the alliance or what it even means or understanding the history of why do we do what we do.
उनके बारे में लगता है कि वो गठबंधन का असल महत्व नहीं समझते हैं। इसका मतलब क्या है या इतिहास क्या है या हम जो करते हैं वो क्यों करते हैं।
वो दुनिया को सौदेबाजी की नज़र से देखते हैं, सिर्फ अपना फायदा।
Funktioniert die Welt transaktional, quid pro quo. Wenn ich Sicherheit gebe, was bekomme ich dafür zurück?
अगर मैं किसी की हिफाजत करता हूं तो मुझे क्या फायदा होगा?
Warum habe ich einen schlechteren Deal mit der NATO?
नाटो से मुझे मुनाफा क्यों नहीं हो रहा है? उन्हें ये समझ में नहीं आता कि नाटो अमेरिका के लिए वैश्विक स्थिरता और सुरक्षा बनाए रखने का एक जरिया है।
Das Verständnis, dass die NATO für die USA wichtig ist, um globale Stabilität und Sicherheit zu erzeugen, war bei ihnen nicht da.
उनके लिए ये सिर्फ एक डील है, आप मुझे ये दीजिए, मैं आपको वो दूंगा, लेकिन नाटो इस पर आधारित नहीं है।
Für ihn ist das einfach nur ein Deal, ihr gebt mir das und ich gebe euch das andere. Das ist nicht das, worauf die NATO beruht.
Trump की धमकी बेअसर रही, लेकिन नाटो के यूरोपीय सदस्य देश काफी चिंतित थे। बर्लिन, जुलाई 2019। लंदन स्थित International Institute for Strategic Studies और कोरबर फाउंडेशन ने एक अभ्यास किया। इसमें जर्मनी, फ्रांस, इंग्लैंड और अमेरिका के सुरक्षा विशेषज्ञों ने भाग लिया। सब कुछ गुप्त तरीके से हुआ, ना ही जगह और ना ही प्रतिभागियों के नाम उजागर किए गए। नोरा म्यूलर कोरबर फाउंडेशन में अंतर्राष्ट्रीय मामलों की निदेशक हैं।
Bei diesen Szenarienübungen ist es so, dass wir Vertreterinnen aus Regierungen einladen, aber auch Leute aus der akademischen Welt, aus der Think-Tank-Welt, aus verschiedenen Ländern, Länder, die eben für das Szenario, was wir spielen, relevant sind.
स्थितियों की नकल करने वाले ऐसे अभ्यासों में हम सरकारी अधिकारियों को ही नहीं बल्कि शैक्षिक संस्थानों और थिंक टैंकों के विशेषज्ञों को भी बुलाते हैं। वहां उन सभी देशों के विशेषज्ञ आते हैं जिनके लिए इस अभ्यास की स्थितियां मायने रखती हैं। और इस तरह के आयोजनों को लेकर सबसे जरूरी बात है कि इसके प्रतिभागियों की जानकारी गुप्त रखी जाती है।
Und ein ganz wichtiges Gebot bei diesen Szenarienübungen, bei diesen Spielen ist immer, dass die Teilnehmendenliste absolut vertraulich bleibt.
काल्पनिक परिदृश्य ये था, ट्रंप के दूसरी बार राष्ट्रपति बनने के बाद अमेरिका नाटो से बाहर हो जाता है। ये कोई सैन्य नहीं बल्कि एक राजनीतिक परिदृश्य था। तो बाकी देश किस तरह की रियायतें देने के लिए तैयार हैं? क्या नाटो अमेरिकी धमकी के दबाव में टूट सकता है?
Also das deutsche Team war durchaus bereit, das Thema Handelspolitik auch mit in die Waagschale zu werfen.
German team अपनी व्यापार नीति को इस्तेमाल कर ऐसी परिस्थिति से निपटने को तैयार थी।
Die Polen waren relativ schnell bereit, mit den Amerikanern ins Gespräch zu gehen und zu sagen, hey, was können wir jenseits der NATO tun, um bilateral eine sicherheitspolitische Vereinbarung zu schließen.
पोलैंड की टीम भी कुछ इसी तरह अमेरिका से नाटो से इतर एक द्विपक्षीय सुरक्षा नीति समझौते के लिए तैयार थी और ये खेल के बाकी खिलाड़ियों के लिए वाकई चिंता की बात थी,
Und das war natürlich die große Sorge der anderen Akteure in diesem Spiel, denn wenn wir anfangen, bilaterale Sicherheitsabkommen zu schließen mit den USA, dann bedeutet das im Gegenzug, dass die NATO als Struktur dadurch unterminiert wird.
क्योंकि अगर हमने अमेरिका से द्विपक्षीय सुरक्षा समझौते करने शुरू कर दिए तो नाटो का कोई मतलब ही नहीं रह जाएगा।
इस अभ्यास में गठबंधन की कमजोरियां खुलकर सामने आईं। अमेरिका के बाहर हो जाने से नाटो काफी कमजोर हो जाएगा और द्विपक्षीय समझौतों की होड़ लग जाएगी। नाटो के इतिहास में यह प्रश्न भी मिल सकता है कि अगर अमेरिका यूरोप से बाहर हो जाए तो क्या होगा।
And what they expected would happen was a return to a series of bilateral alliances, alliances between two states, maybe three states in Europe.
और उन्होंने द्विपक्षीय समझौतों का दौर लौटने की कल्पना की थी। दो देशों या यूरोप में तीन देशों के बीच समझौते हो सकते हैं और उन्हें दूसरे विश्व युद्ध के पहले वाले दौर की वापसी दिख रही थी, जब यूरोप में खूब समझौते होते थे और उन्हें इस बात की चिंता हुई कि युद्ध शुरू होने की स्थिति में ये बहुत ही अस्थिर और खतरनाक हालात होंगे, जहां देशों के ऊपर कई तरह की सुरक्षा जिम्मेदारियां होंगी और इससे प्रभावों की एक झड़ी लग सकती है।
And what they saw was the return to a rickety system of alliances like those that had existed in Europe before the Second World War, and in some cases before the First World War too. And they worried that this would be a very unstable and dangerous situation where states would have a series of different security obligations that could activate a whole series of dominoes, if you will, if a conflict were to begin.
2019 में बर्लिन में चुपचाप जिस सीन का अभ्यास किया गया वो एक बार फिर 2024 में प्रासंगिक हो उठा है। ट्रंप ने अपने चुनाव अभियान में नाटो को फिर मुद्दा बना लिया है।
हमें इससे कुछ खास नहीं मिला और मुझे आपसे नाटो के बारे में ये कहते हुए अच्छा नहीं लगता कि अगर हमें कभी जरूरत हुई, मान लीजिए कि हम पर कभी हमला हुआ, तो मुझे नहीं लगता कि वो आएंगे।
मुझे इस बात का ज्यादा डर है कि अगर वो दोबारा राष्ट्रपति बने तो वो नाटो से बाहर निकल जाएंगे। शायद वो यूक्रेन को भी अकेला छोड़ दें और ना जाने क्या करेंगे। ये बहुत ही डरावना और विनाशकारी होगा। मुझे लगता है कि ट्रंप नाटो से बाहर हो जाएंगे क्योंकि वो हमेशा से ही उनकी मंशा रही है। मुझे लगता है कि अपने पिछले कार्यकाल में ऐसा नहीं कर पाने के कारण वो बहुत ही निराश हैं। शायद वो मुझ जैसे लोगों को इसके लिए जिम्मेदार ठहराते हैं। और मैं आपको ये कह सकता हूं कि ट्रंप अपने दूसरे कार्यकाल में मुझ जैसे लोगों को तो बिल्कुल ही नहीं रखेंगे।
उन्होंने मुझसे वो सवाल पूछा। एक बड़े देश के राष्ट्रपति खड़े हुए और उन्होंने कहा कि अच्छा सर, मुझे बताइए कि हम भुगतान नहीं करते हैं और रूस ने हम पर हमला कर दिया तो क्या आप हमारी रक्षा करेंगे? मैंने कहा कि अगर आपने भुगतान नहीं किया तो ये आपकी गलती है। फिर उन्होंने कहा कि मान लीजिए कि अगर ऐसा हुआ तो नहीं, हम आपको नहीं बचाएंगे, बल्कि मैं तो उनसे कहूंगा कि वो आपके साथ जो भी करना चाहें करें, आपको भुगतान तो करना होगा, आपको अपने बिल तो चुकाने होंगे। और फिर पैसा आने लगा। हम दुनिया के बेवकूफ देशों में से एक थे, लेकिन हम आगे बेवकूफ नहीं बने रहेंगे।
असली खतरा अमेरिका का नाटो से आधिकारिक तौर पर बाहर जाना नहीं है। इसको लेकर कांग्रेस ने 2019 में एक साफ साफ कानून भी बनाया था। राष्ट्रपति के पास नाटो ट्रीटी ब्रेक करने का अधिकार नहीं है। संधियों को कांग्रेस से गुजरना होगा। असली खतरा तो किसी सहयोगी पर हमले की स्थिति में राजनीतिक इच्छा शक्ति की कमी को लेकर है, चाहे उस वक्त राष्ट्रपति ट्रंप हों या कोई और।
अगर ट्रंप दोबारा जीत जाते हैं और नाटो से आधिकारिक रूप से बाहर नहीं होते हैं, क्योंकि अमेरिकी कांग्रेस उन्हें ऐसा नहीं करने देगी, वो फिर भी हमले की स्थिति में कुछ नहीं करने का निर्णय ले सकते हैं। अमेरिकी कांग्रेस को तब भी युद्ध की घोषणा करने का अधिकार होगा, लेकिन अमेरिकी सैन्य कमांडर होने के नाते वो सेना को युद्ध के लिए नहीं भेजने को स्वतंत्र होंगे।
क्या सिर्फ एक व्यक्ति की वजह से विश्व का सबसे बड़ा सैन्य गठबंधन और इसका शक्तिशाली अनुच्छेद 5 कमजोर पड़ सकता है? और नाटो के लिए सिर्फ वही एक खतरा नहीं है, बहुत सालों से वैश्विक शक्ति समीकरण बदल रहे हैं।
एक बात है, अमेरिकी समाज बदल रहा है, लेकिन हाल के वर्षों में एक नजरिया बना है कि चीन खतरा बनके उभर रहा है। वही एक ऐसी वैश्विक शक्ति है जिससे अमेरिका को खतरा है। इस मामले में रूस एक अलग ही श्रेणी में आता है।
ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स की रैंकिंग के अनुसार चीन दुनिया का दूसरा सबसे बड़ी सैन्य शक्ति वाला देश है। चीनी सेना का आधुनिकीकरण 2035 में पूरा कर लिया जाएगा। इसके अलावा चीन के पास सबसे बड़ी नौसेना है। हाल के वर्षों के सैटेलाइट पिक्चर्स से ये पता चलता है कि चीन ने चीन सागर के छोटे छोटे द्वीपों पर बड़ा मिलिट्री बेस खड़ा कर लिया है। ताइवान और अन्य एशियाई देशों के प्रति चीन का रवैया काफी आक्रामक है। वो देश भी नाटो और अमेरिका की ओर से मदद की उम्मीद लगाए बैठे हैं।
हम यूक्रेन के साथ भी यही देख रहे हैं। तो लगातार उठ रहा सवाल ये है कि क्या हम इन दोनों ही मंचों और क्षेत्रों में समान रूप से सक्रिय रह सकते हैं? हम जो भी हथियार या सहयोग यूक्रेन को दे रहे हैं, क्या विवाद की स्थिति में वैसी ही मदद हमें ताइवान को भी नहीं देनी चाहिए? अमेरिका में ये बहस जारी है।
2019 में मैं अमेरिकी दौरे पर एक डेलीगेशन का हिस्सा थी। हमारी चर्चा के दौरान अमेरिकी प्रतिनिधियों ने हमसे कहा कि रूस आपकी समस्या है, अब ये यूरोप की समस्या है, आपको उसका हल ढूंढना होगा। ये नहीं बदलने वाला। भले ही अगले 10 या 20 सालों में हमारे रूस के साथ अच्छे संबंध बन जाएं, तब तक यूरोपीय देशों को ये मानकर चलना होगा कि अमेरिका सीधे तौर पर विवाद की स्थिति में मदद नहीं करेगा, क्योंकि वो कहीं और व्यस्त होगा।
यूरोपीय देशों के सामने भविष्य में ये एक चुनौती होगी कि अमेरिकी सुरक्षा लेने के अलावा वो कैसे दूसरों के काम आ सकते हैं, केवल अमेरिकी सुरक्षा का फायदा लेने वाले नहीं।
क्या हमें प्लान बी की जरूरत है? किसी एक संगठित यूरोपियन आर्मी जैसा कुछ? बहरहाल, यूरोपीय संघ समझौते का आर्टिकल 42 आपसी सहयोग की गारंटी देता है, ठीक नाटो के आर्टिकल 5 की तरह।
कहने की जरूरत नहीं है कि विकेंद्रीकरण की स्थिति में अमेरिकी आर्मी आज जैसी शक्तिशाली नहीं होती। और ठीक उसी तरह एक संगठित कमांड ढांचे के तहत यूरोपियन आर्मी मुश्किल है, क्योंकि हम अमेरिका की तरह एक देश नहीं हैं। यूरोपीय संघ में 27 देश हैं। वो ब्रसेल्स या कहीं और मौजूद एक केंद्रीय कमांड के हाथों में सैन्य निर्णय नहीं सौंपेंगे।
फरवरी में यूरोपियन कमीशन की अध्यक्ष उर्सुला फॉन डेयर लायन ने एक ईयू डिफेंस कमिश्नर की नियुक्ति के प्रस्ताव का समर्थन किया था, लेकिन एक यूरोपियन आर्मी के आइडिया पर काम काफी पहले किया जाना चाहिए था।
यूरोपीय देश ऐसा कर सकते हैं कि अपनी सेना को संगठित करें ताकि वो एक साथ मिलकर काम करें, लेकिन फिर भी वो रूस को डरा पाने में सफल नहीं होंगे। लेकिन कम से कम उनके पास इतना आधार तो होगा कि वो छोटे या मध्यम आकार के मिशन खुद लड़ सकें।
छोटे या मध्यम आकार के मिशन रूस को शायद ही डरा सकेंगे। जनवरी में नाटो ने शीत युद्ध के बाद से अब तक का सबसे बड़ा युद्धाभ्यास किया, जिसका नाम स्टेडफास्ट डिफेंडर था। इस युद्धाभ्यास में 90,000 सैनिक महीनों तक कृत्रिम हमले का सामना करेंगे। और काल्पनिक दुश्मन कौन है? रूस।
एक ब्रिटिश कूटनीतिज्ञ ने कहा था कि सामान्यतः जब भी नाटो मुश्किल में होता है तो रूस ही उसे बचाता है।
नाटो अब उस वास्तविक कारण की तरफ लौट रहा है जिसके आधार पर 1949 में नॉर्थ अटलांटिक ब्लॉक की स्थापना की गई थी, मॉस्को को किनारे रखते हुए।
पुतिन को पसंद आए या ना आए, यूक्रेन पर रूसी हमले ने नाटो को फिर से जिंदा कर दिया है।
एक यूरोपीय और एक जर्मन होने के नाते ये दूसरे विश्व युद्ध के बाद से अब तक की हमारी सबसे बड़ी परीक्षा है। ये कोई मामूली घटना नहीं है जिसे हम दूर से ही मैनेज कर लेंगे।
बाहरी दबावों के बावजूद यूरोप और अमेरिका के बीच की बढ़ती दूरी नजरअंदाज करने लायक नहीं है। यूरोप के सामने कई नई समस्याएं हैं।
सभी यूरोपीय देशों की सैन्य शक्तियों को मिला भी दिया जाए तो भी वो अमेरिकी सैन्य शक्ति के बराबर नहीं होंगी।
नाटो के बिना एक कारगर यूरोपीय रक्षा नीति बनाने में दशकों लग सकते हैं। कहने की जरूरत नहीं है कि इसमें जीडीपी के 2% से कहीं ज्यादा का खर्च आएगा।
और सिर्फ पैसों से ही सारा काम नहीं हो जाएगा, चीजें बनानी होंगी, ऐसे हथियार बनाने होंगे जिनके बारे में यूरोप फिलहाल सपना ही देख सकता है।
शीत युद्ध के बाद पीस डिविडेंड यानी शांति में हिस्सेदारी वाली व्यवस्था का वक्त जा चुका है। रक्षा एक बार फिर राजनीतिक मुद्दा बन चुकी है।
Ich bin Familienvater. Ganz viele von uns sind Familienväter oder Mütter hier.
मेरा परिवार है। हम में से ज्यादातर लोग माता पिता हैं।
Wir wollen keinen Krieg, ganz im Gegenteil.
हमें लड़ाई नहीं चाहिए, ये हम कभी नहीं चाहते।
Wir wollen genau das verhindern.
तो इसे रोका कैसे जा सकता है?
So, wie lässt sich das verhindern?
कुछ इस तरह की तैयारियों से और उन्हें ये संदेश पहुंचाकर जिन्होंने कुछ साल पहले अपने एक पड़ोसी पर हमला कर दिया था, ये कहकर कि वो यहाँ काम नहीं आएगा।
Indem ich mich genau vorbereite für so etwas und jemanden, der diesen Überfall gerade erst vor knapp über einem Jahr praktiziert hat auf einen Nachbarn, zu sagen, hier, du hast keinen Erfolg.
अपनी स्थापना के 75 सालों के बाद आज नाटो के सामने फिर से वही यक्ष प्रश्न है कि युद्ध होने से कैसे रोका जाए।